हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12th economics का इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट बुक से दूसरा चैप्टर Indian economy 1950 से लेकर 1990 तक। ठीक है, हमने स्टडी कर लिया है कि जब इंडिया आज़ाद हुआ था 1947 में, उस समय में on the eve of independence में Indian economy का क्या हालत था, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, एम्प्लॉयमेंट, ये सब चीज़ हमने देखा था। ठीक है, आप देखेंगे आज़ादी तो हमें मिल गया 1950 से लेकर 1990 तक। ठीक है, मतलब फर्स्ट Five Year Plan से लेके Seventh Five Year Plan तक इंडिया में कितना ग्रोथ हुआ, नहीं हुआ, इंडिया कैसे प्रोग्रेस किया, वो चीज़ हमें देखना है यहाँ पे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं डिटेल में पढ़ना। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है इंट्रोडक्शन। लिखा हुआ है कि हमारे कंट्री में ये जो ब्रिटिशर लोग थे, ये लोगों ने 200 साल राज किया और फाइनली 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिल गया। ठीक है, आज़ादी मिलने के बाद जो इंडिपेंडेंट इंडिया था, आज़ाद भारत, इसके जो लीडर्स थे, ठीक है, उनको डिसाइड करना था कि हम किस टाइप का इकोनॉमिक सिस्टम अडॉप्ट करने वाले हैं हमारे कंट्री के लिए, ठीक है, ताकि सबका वेलफेयर हो पाए, सबका भला हो पाए। अब ये इकोनॉमिक सिस्टम क्या होता है, चलिए इसको स्टडी कर लेते हैं। ये बॉक्स में यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक सिस्टम। किसी भी सोसाइटी को, किसी भी कंट्री को ये तीन सवाल का आंसर ढूंढना पड़ता है। सबसे पहला सवाल है ये कि उस कंट्री में कौन से गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किए जाएंगे, what to produce. ठीक है, दूसरा सवाल है कि ये गुड्स एंड सर्विसेज को कैसे प्रोड्यूस करेंगे। कैसे प्रोड्यूस करने का मतलब है कि ये गुड्स एंड सर्विस, सर्विसेज को क्या आप ज़्यादा ह्यूमन लेबर लगा के प्रोड्यूस करना चाहते हैं या फिर ज़्यादा मशीन्स यानी कैपिटल लगा के प्रोड्यूस करना चाहते हैं। अगर आप ज़्यादा ह्यूमन लेबर लगाएंगे तो आ, कंट्री में एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा, ठीक है, बेरोज़गारी कम जाएगा और वही इफिशिएंसी कम जाएगा, क्योंकि मशीन्स अगर आप बनाते हैं तो ज़्यादा प्रोडक्ट आप बना पाएंगे, लेकिन वही 10 लोगों का काम एक मशीन कर देगा, तो इस केस में फिर यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा, समझ रहे हैं? तो ये डिसाइड करना होता है किसी भी कंट्री को कि वो कैसे गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करना चाहता है। ठीक है, और तीसरा सवाल ये है कि एक बार जब गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो गया, उसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया जाएगा। मान लीजिए ये पूरा कंट्री है, यहाँ पे इसके लोग हैं, यहाँ पे बहुत सारा गुड्स एंड सर्विसेज बन गया कंट्री में, ठीक है, अब इसको लोगों में बांटे कैसे? क्या ये बांटना जो है ये क्या नीड के हिसाब से बांटा जाए या फिर डिमांड के हिसाब से बांटा जाए? डिमांड इकोनॉमिक्स पे बोलने का मतलब होता है कि ऐसा सामान जो लोग चाहते हैं खरीदना, प्लस लोगों के पास क्या हो, परचेजिंग पावर हो, पीपी लिख देते हैं। ठीक है, अगर लोगों के पास पैसा है वो चीज़ खरीदने का, तो इकोनॉमिक्स से बोलते हैं कि वो चीज़ डिमांड है। ठीक है, मतलब लोगों के पास डिज़ायर भी होना चाहिए प्लस परचेजिंग पावर भी होना चाहिए। अगर ये दो चीज़ है तब हम बोलते हैं डिमांड। मान लीजिए आपके जेब में एक भी रुपया नहीं है और आप चाहते हैं कि आपको एक अच्छा बाइक चाहिए, ठीक है, तो आपका ये जो चाहत है क्या ये डिमांड बोलेंगे Economics में? नहीं, क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है। लेकिन वही अगर आपके पास पैसा भी है प्लस परचेजिंग डिज़ायर भी है, तब हम बोलेंगे कि आपका जो चाह है वो एक डिमांड है Economics के नज़र में। बात अगर समझ रहे हैं कि नहीं? तो देखिए यहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज को डिस्ट्रीब्यूट कैसे करना है, ये मतलब देखना है कि क्या लोगों के नीड के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए कि कंट्री में कुछ लोग ऐसे हैं जिनको इस सामान का ज़रूरत है लेकिन भले उनके पास पैसा नहीं है, तो उनको ऐसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, नीड के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, जिसको ज़रूरत है उसको दो, जिसको ज़रूरत नहीं है उसको मत दो। या फिर डिमांड के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए कि जिसके पास पैसा है वो अपना खरीद लेगा, पे करके खरीद लेगा, जिसके पास पैसा नहीं है उसको वो सामान नहीं मिलेगा। तो ये क्वेश्चन डिसाइड करना होता है किसी भी कंट्री को, ठीक है। तो मेनली तीन फंडामेंटल क्वेश्चन है कि क्या प्रोड्यूस करना है, ठीक है। अब ये भी समझिए आप, what goods and services produce, इसका मतलब क्या है? क्या आप कंट्री में वही ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करना चाहते हैं जो कंट्री का वेलफेयर करे, या फिर ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करना चाहते हैं जिसका कंट्री में डिमांड है, ठीक है। ये सवाल यहाँ पे डिसाइड किया जाता है। दूसरा, कैसे प्रोड्यूस करेंगे, ह्यूमन से या फिर मशीन से, और तीसरा कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, नीड के आधार पर या फिर डिमांड के आधार पर। ये तीन सवाल का आंसर किसी भी सोसाइटी में ढूंढना होता है, किसी भी सोसाइटी को ढूंढना होता है, ठीक है। तो ये सवाल को आंसर करने का तीन तरीका है और इसी के आधार पर तीन इकोनॉमिक सिस्टम है। सबसे पहला है मार्केट इकोनॉमी या फिर कैपिटलिज्म। ऐसा कंट्री जिसमें कैपिटलिज्म अडॉप्ट किया है, किया गया है, वो वो कंट्री क्या करता है कि market forces of demand and supply पर डिपेंडेंट रहता है। मतलब मान लीजिए ये कंट्री है, यहाँ पे क्या फॉलो किया जा रहा है, कैपिटलिज्म फॉलो किया जा रहा है, या फिर मार्केट इकोनॉमी जो इकोनॉमिक सिस्टम है ये फॉलो किया जा रहा है, ठीक है। मतलब ऐसे समझिए, देखिए सिंपल शब्दों में, मान लीजिए ये कोई कंट्री है, कंट्री बोल लीजिए या फिर इकोनॉमी बोल लीजिए या फिर सोसाइटी बोल लीजिए, ठीक है। यहाँ पे इन तीनों सवाल का आंसर चाहिए। तो मान लीजिए ये जो कंट्री है ये कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम अडॉप्ट करता है, ये कैपिटलिज्म अडॉप्ट करता है, ठीक है। कैपिटलिज्म को हम लोग मार्केट इकोनॉमी भी बोलते हैं, ठीक है। इसने क्या किया, कैपिटलिज्म अडॉप्ट कर लिया। तो इसका मतलब ये जो है कैपिटलिज्म में क्या होता है कि market forces of demand and supply. आप सीधा सीधा देखते हैं कि मार्केट में क्या चीज़ का डिमांड है। डिमांड का मतलब अभी आपको समझा ही दिए, डिज़ायर प्लस परचेजिंग पावर, ठीक है। क्या चीज़ लोग डिमांड कर रहे हैं वो चीज़ को ही यहाँ पे प्रोड्यूस किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे काम होता है। एक बार फिर यहाँ पे समझते हैं। देखिए कैपिटलिज्म में क्या होता है कि सिर्फ ऐसे ही गुड्स प्रोड्यूस किए जाते हैं जो कि डिमांड में हो, ठीक है। डिमांड बोलने का मतलब ऐसे गुड्स जिसको हम प्रॉफिटेबली बेच पाए, ठीक है, मतलब लोग उसको खरीद पाए, जिनके पास परचेजिंग पावर है वही तो खरीदेंगे। अगर कार का डिमांड है तो कार प्रोड्यूस कीजिए, बाइसाइकिल का डिमांड है तो बाइसाइकिल प्रोड्यूस कीजिए, ठीक है। बात आया कि कैसे प्रोड्यूस करना है, लेबर लगाए कि कैपिटल लगाए, तो यहाँ पे भी इसका आंसर सिंपल है कि अगर लेबर सस्ता है तो आप लेबर यूज़ कीजिए, labour intensive method of production use कीजिए, या फिर अगर मशीन सस्ता पड़ रहा है तो आप capital intensive method of production को यूज़ कीजिए, समझ रहे। फिर डिस्ट्रीब्यूट कैसे किया जाएगा, तो इसका आंसर यहाँ पे ऐसे मिलता है, in capitalist society goods are distributed among people not on the basis of what people need but on the basis of purchasing power. यहाँ पे नीड के बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते, परचेजिंग पावर देखते हैं। जो लोग के पास पैसा है अगर वो लोग डिमांड कर रहे हैं तो उनको वो सामान मिल जाएगा, उनको वो सामान डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा, समझे कि नहीं। Ability to buy goods and services, समझ गए। That is one has to have the money in the pocket to buy, पैसा होना चाहिए, पैसा है तो आपको वो सामान मिल जाएगा, इस लॉजिक से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है। अब मान लीजिए कहीं पे किसी कंट्री में खाली गरीब लोग रहते हैं, उनके पास घर नहीं है, तो हम लोग मार्केट सेंस में ये नहीं बोलेंगे कि, अ, यहाँ पे ये घर, घर बना दिया जाए, क्यों? क्योंकि ये गरीब लोगों के पास परचेजिंग पावर नहीं है और इसलिए इनका डिमांड, काम का डिमांड नहीं है, ठीक है। तो इसलिए घर जो है यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं किया जाएगा और मार्केट फोर्सेस के अकॉर्डिंग सप्लाई होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इस टाइप का सोसाइटी ना, जो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू को ये जो कैपिटलिज्म है ये उतना पसंद नहीं आया, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने बोला कि नहीं, हम लोग तो हमारे लीडर्स के पास ऑप्शन था कि कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम अडॉप्ट किया जाए। सबसे पहला हमने देखा कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म हमारे लीडर को पसंद नहीं आया, खासकर से जो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, इनको तो और भी पसंद नहीं आया, ठीक है। अब आ जाइए दूसरे इकोनॉमिक सिस्टम पे जो कि है socialism, socialist society. Socialist society क्या करता है देखिए, इसमें जो गवर्नमेंट होती है ना वो डिसाइड करती है कि कौन सा गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करना है in accordance with the need of the society. Government देखती है कि सोसाइटी में किस चीज़ का नीड है, ठीक है। यहाँ पे ये एज्यूम कर लिया जाता है कि गवर्नमेंट को सारा बात पता है सोसाइटी के बारे में, ठीक है। मतलब गवर्नमेंट को पता है कि सोसाइटी को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट खुद से डिसीजन लेती है कि हमें क्या गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करना है। समझे कि नहीं समझे? ऊपर वाले में हमने क्या देखा था कैपिटलिज्म में कि मार्केट में डिमांड कितना है, सप्लाई कितना है, उसके अकॉर्डिंग गुड्स प्रोड्यूस किया जा रहा है, ठीक है कि नहीं। लेकिन यहाँ पे डिमांड सप्लाई नहीं देखते हैं, बल्कि सिर्फ गवर्नमेंट डायरेक्टली तय कर देती है कि ये गुड्स प्रोड्यूस करो, है कि नहीं। यहाँ पे ये चीज़ को एज्यूम मान लिया जाता है कि गवर्नमेंट को सब बात पता है कि इस सोसाइटी में किस चीज़ का ज़रूरत है, ठीक है।
अब बात आता है कि ये गुड्स कैसे प्रोड्यूस किया जाएगा, तो इसका डिसीजन भी गवर्नमेंट ही लेती है। गवर्नमेंट डिसाइड करेगी ये देख के कि कंट्री में क्या करने से कंट्री का भला होगा। अगर गवर् तो गवर्नमेंट भी यहाँ पे ये डिसीजन लेती है कि कैसे प्रोड्यूस करना है, labour intensive method of production use करना है या फिर capital intensive method of production use करना है, ये डिसीजन गवर्नमेंट लेती है, ठीक है। फिर डिस्ट्रीब्यूट कैसे करना है, तो यहाँ पे नीड के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है and not what they can afford to purchase. Purchasing power यहाँ पे देखते ही नहीं है। अगर कुछ लोग हैं इनको अगर ज़रूरत है उस सामान का तो गवर्नमेंट उसको दे देंगे, भले इनके पास पैसा रहे या फिर नहीं रहे। तो इस तरीके से सोशलिज्म काम करता है, ठीक है। और जो एकदम स्ट्रिक्ट सोशलिज्म होता है ना, उसमें क्या होता है कि कोई भी प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउ नहीं होता है। कंट्री के अंदर जो भी रिसोर्स है, जो भी घर है, सारा चीज़ गवर्नमेंट का है। गवर्नमेंट देखेगी कि किसको घर का ज़रूरत है, उसको घर दे दिया जाएगा, ठीक है। कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट नहीं है। जैसे कि क्यूबा और चाइना हो गया, यहाँ पे सोशलिज्म फॉलो किया जाता है, ठीक है। एकदम कंप्लीटली नहीं, most of the economic activity जो है वो सोशलिस्ट प्रिंसिपल से गवर्न किया जाता है, समझे। चलिए हम पढ़ क्या रहे हैं, टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक सिस्टम। दो हमने देख लिया, एक था कैपिटलिज्म, दूसरा क्या देखा हमने बताइए, सोशलिज्म। कैपिटलिज्म जवाहरलाल नेहरू को उतना पसंद नहीं आया, सोशलिज्म पसंद आया कि नहीं देखते हैं। अब तीसरे पे आ जाते हैं, ठीक है। तीसरा है हमारे पास मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी नाम से ही समझ में आ रहा है कि इसमें हम क्या करते हैं कि कैपिटलिज्म का कुछ फीचर ले लेते हैं प्लस सोशलिज्म का कुछ फीचर ले लेते हैं, इसी को बोलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है कि गवर्नमेंट और मार्केट, मार्केट मतलब वही कैपिटलिज्म वाला फीचर, ठीक है। यहाँ पे गवर्नमेंट और मार्केट ये दोनों मिल के ये क्वेश्चन का आंसर देते हैं कि क्या प्रोड्यूस करना है, कैसे प्रोड्यूस करना है और कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है। यही तीन तो मेन क्वेश्चन था, ठीक है। मिक्स्ड इकोनॉमी में क्या होता है कि ये बोल दिया जाता है कि मार्केट को जो प्रॉफिटेबल लगे, जो वो अच्छे से प्रोड्यूस कर सकता है, वो goods and services market produce करे, और वो चीज़ जो मार्केट अच्छे से प्रोड्यूस नहीं कर सकता है वो चीज़ को गवर्नमेंट प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये तीनों इकोनॉमिक सिस्टम आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। ये जो हम अंडरलाइन किए हैं ये अंडरलाइन आप भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको ये अंडरलाइन पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। इतना बात आपको प्रिपेयर कर लेना है। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है what are, ये इकोनॉमिक सिस्टम के बारे में पूछ लेंगे तो आपको तीनों के बारे में लिखना पड़ेगा। इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स में भी हम ये इंक्लूड कर दिए हैं, आप वहाँ से जाके तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए सब आपको मेरे वेबसाइट पर मिल जाएगा। आते हैं वापस इंट्रोडक्शन में।
तो यहाँ पे लिखा हुआ था कि हमारे लीडर्स को ये तय करना था कि कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम हम फॉलो करें, कैपिटलिज्म की सोशलिज्म या फिर मिक्स्ड इकोनॉमी, कौन सा फॉलो करें। तो इन तीनों में से जो सोशलिज्म है ना, जवाहरलाल नेहरू को ये पसंद आया, ठीक है, कि चलो सोशलिज्म फॉलो करते हैं। लेकिन सोशलिज्म भी जब काफ़ी स्ट्रिक्ट हो जाता है, जैसे कि सोवियत यूनियन जो पहले, जो अभी के टाइम में रशिया है, ठीक है, जैसा सोवियत यूनियन में सोशलिज्म फॉलो किया जा रहा था, जवाहरलाल नेहरू को वैसा सोशलिज्म पसंद नहीं था। तो कैसा पसंद था, ठीक है, वो देखिए। हमारा कंट्री जो है ना, वो एक डेमोक्रेसी है। अभी हमने देखा था कि जो स्ट्रिक्ट सोशलिज्म होता है वहाँ पे कोई भी प्राइवेट प्रॉपर्टी का बात नहीं होता है, प्राइवेट प्रॉपर्टी हो ही नहीं सकता है। सारा चीज़ कौन कंट्रोल करके रखा है, गवर्नमेंट कंट्रोल करके रखी हुई होती है, ठीक है। प्राइवेट प्रॉपर्टी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। लेकिन चूंकि हमारा कंट्री जो है वो एक डेमोक्रेसी है, लोगों को फ्रीडम भी देना है, ठीक है, कई सारे लोगों के पास पहले से लैंड है, लोग खरीद के रखे हुए हैं, तो वहाँ पे ये ओनरशिप चेंज करना, ownership pattern of land change करना, ये उतना ईजी टास्क नहीं था और ये गवर्नमेंट कर भी नहीं सकती है, ठीक है, क्योंकि डेमोक्रेसी है, लोग गवर्नमेंट को चला रहे हैं, गवर्नमेंट लोग को नहीं चला रहे, ठीक है। तो इसलिए जो प्योर सोशलिज्म है वो तो गवर्नमेंट अडॉप्ट नहीं कर सकती है यहाँ पे। तो गवर्नमेंट ने क्या किया देखिए, उस समय जो हमारे जवाहरलाल नेहरू थे और जो बाकी लीडर्स थे वो लोग सोचे कि ये कैपिटलिज्म और सोशलिज्म ये दोनों का जो एक्सट्रीम वर्जन है वो नहीं लेते हैं, इन दोनों का बीच का रास्ता खोजते हैं। मतलब इंडिया क्या करेगी, मिक्स्ड इकोनॉमी का सिस्टम फॉलो करेगी, ठीक है। तो वो यहाँ पे लिखा है कि they found the economic system combined, ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम वो लोग अडॉप्ट किए जिसमें सोशलिज्म और कैपिटलिज्म, मतलब ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम वो लोग अडॉप्ट किए जिसमें सोशलिज्म का जो बेस्ट फीचर है उसको अडॉप्ट कर लिए और सोशलिज्म का जो भी ड्रॉबैक था उसको रिमूव कर दिए, मतलब वहाँ पे कैपिटलिज्म का कुछ फीचर अडॉप्ट कर लिए। तो ये सबको देखते हुए कंक्लूजन ये है कि इंडिया एक सोशलिस्ट सोसाइटी होगा जिसमें पब्लिक सेक्टर डोमिनेट तो करेगा लेकिन प्राइवेट प्रॉपर्टी भी रहेगा और डेमोक्रेसी भी रहेगा। इंडिया में सोशलिज्म रहेगा, ठीक है, socialist society plus private property, ठीक है, प्राइवेट प्रॉपर्टी रहेगा, हटेगा नहीं, और डेमोक्रेसी भी रहेगा। गवर्नमेंट क्या करेगी, प्लान बनाएगी फॉर द, किसके लिए प्लान बनाएगी, यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर द इकोनॉमी, ठीक है, और प्राइवेट सेक्टर को बोलेगी कि आप इस प्लान का, प्लान का जो भी गोल है उसको पूरा करने में एफर्ट मारिए, ठीक है। तो इसी को देखते हुए इंडिया का पहला जो इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन आया था 1948 में, और plus directive principles of Indian constitution, इन दो, इन दोनों ही चीज़ में ये आउटलुक झलकता है कि कि गवर्नमेंट जो है वो डोमिनेटिंग रोल प्ले करेगी सोसाइटी में, प्लस प्राइवेट सेक्टर भी उस पर अपना योगदान देंगे, ठीक है।
तो ये बात आप याद रखिएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन आया, आ चुका है पहले बोर्ड एग्जाम में। आपसे पूछेंगे कि सबसे पहला इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन कब आया था, तो 1948। एक बार और आया था 1956 में, लेकिन सबसे पहला अगर पूछे तो आपसे 1948 वाला टिक करेंगे आप। समझे कि नहीं समझे? तो फाइनली 1950 में क्या कर दिया जाता है, एक Planning Commission बैठाया जाता है, ठीक है। Planning Commission का काम क्या होगा कि ये प्लान्स बनाएंगे कंट्री में। आपको शायद पता होगा कि पहले क्या चलता था, Five Year Plan चलता था। पाँच साल के लिए प्लान बनता था कि कंट्री को ये ये चीज़ गोल अचीव करना है, ये ये चीज़ डेवलप करना है, ठीक है। तो ये प्लान्स बनाते कौन थे, Planning Commission बनाती थी। और Planning Commission का जो चेयरपर्सन था वो कौन होते थे, प्राइम मिनिस्टर होते थे उस समय के, ठीक है। और जो Five Year Plan का जो ईरा है उस टाइम से स्टार्ट हो गया 1950 से, समझे कि नहीं? तो ये बात भी आप याद रखिएगा, यहाँ से एक एमसीक्यू बन जाता है। Planning Commission कब सेटअप किया गया, 1950 में। चेयरपर्सन कौन होते हैं Planning Commission के, तो प्राइम मिनिस्टर, वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन और ये दो बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनता है। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? समझ रहे। चलिए यहाँ पे लिखा हुआ है व्हाट इज अ प्लान, ये ज़रा समझ लेते हैं, बॉक्स से भी क्वेश्चन आता है। तो प्लान एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो ये बताता हो कि किसी भी कंट्री का जो रिसोर्सेस है उसको कैसे यूज़ किया जाए, ठीक है। रिसोर्सेस मतलब रॉ मटेरियल, मशीन्स, पैसा, ये सब चीज़, लैंड, ठीक है। तो किसी भी प्लान में आ, दो टाइप के गोल्स होते हैं, एक होते हैं जनरल गोल्स, ठीक है, और एक होते हैं स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, समझे कि नहीं समझे, जो कि एक स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम यानी पाँच साल में अचीव करना होता है। तो India में जो प्लान्स बनते थे वो पाँच साल वाले बनते थे, तो इसीलिए इन प्लान्स को Five Year Plan कहते थे हम लोग, ठीक है। तो जो हमारे प्लान डॉक्यूमेंट थे अप टू 2017, प्लानिंग जो ईरा था वो 1951 से शुरू हुआ, करते करते 2017 तक आया, ठीक है। इसके बाद ये जो प्लान वाला सिस्टम है ये हटा दिया है मोदी गवर्नमेंट ने, ठीक है। अब Planning Commission की जगह पे क्या आ गया है, नीति आयोग आ गया है, एन आई टी आई, नीति आयोग, ठीक है। अब ये लोग अलग तरीके से काम करते हैं, प्लान वाला सिस्टम हटा दिया गया है, समझे कि नहीं। तो वो यहाँ पे लिखा है कि जो प्लान डॉक्यूमेंट था 2017 तक आया बनते हुए, और यहाँ पे ये कौन सा Five Year Plan था लास्ट हमारा, ट्वेल्थ Five Year Plan, समझे। तो इसमें क्या होता है कि ऑब्जेक्टिव तो बताए जाते हैं कि अगले पाँच साल में हमें ये ये चीज़ पूरा करना है, इसके साथ साथ कुछ बड़ा गोल्स भी होता है जो कि हमें ट्वेंटी ईयर्स में अचीव करना होता है। तो इन बड़े प्लान्स को यानी लॉन्ग टर्म प्लान को कहते हैं पर्सपेक्टिव प्लान, ठीक है। ये सब कुछ बेसिक बात है, जान के छोड़ दीजिए, उतना क्वेश्चन नहीं आएगा इतना अंदर से। फिर आगे देखिए, हमें पता है कि प्लान्स में क्या होता है, कुछ गोल्स होता है।
तो ये जो गोल्स होते हैं ना, इन सबको इक्वल प्रायोरिटी, इक्वल इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता है। और कुछ गोल्स तो ऐसे भी होते हैं जो आपस में कॉन्फ्लिक्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए कि प्लान में ये बोला गया कि हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मॉडर्न टेक्नोलॉजी आए हमारे कंट्री में, कंट्री का जो टेक्नोलॉजिकल बेस है, इंडस्ट्रियल बेस है, उसको हम इम्प्रूव करना चाहते हैं, ये भी गोल रखेंगे, प्लस आप अगर ये भी गोल रख दें कि कंट्री में हमें एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ाना है, तो ये दोनों गोल आपस में कॉन्फ्लिक्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि एक तरफ आप मशीन ज़्यादा ला रहे हैं और बोल रहे हैं कि एम्प्लॉयमेंट भी बढ़े, मशीन आएगा तो एम्प्लॉयमेंट कमेगा, तो ये दोनों गोल एक साथ पूरा नहीं हो सकता है। समझ रहे कि नहीं? एक बढ़ेगा तो एक घटेगा, एक बढ़ेगा तो ये घटेगा। तो गोल्स जो होते हैं उनको इक्वल इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता है और ये गोल्स कभी-कभी आपस में कॉन्फ्लिक्ट भी करते हैं। इसलिए प्लानर्स को क्या करना पड़ता है, एक बैलेंस बैठाना होता है इन गोल्स में, जो कि काफ़ी एक डिफिकल्ट जॉब है, ठीक है। इसीलिए अलग-अलग प्लान्स में अलग-अलग सेक्टर को इम्फेसाइज किया जाता है, अलग-अलग सेक्टर्स पर ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है, ठीक है। वो चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। चलिए वापस आते हैं टेक्स्ट पे। जितना अंडरलाइन की है उतना बात आप याद रखिए, काफ़ी होगा। हो सकता है एग्जाम में ये लाइन दे दे और बोलेंगे एक्सप्लेन कर दे, तो आपको ये फॉर एग्जाम्पल से यहाँ तक एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है, कि कैसे गोल्स आपस में कॉन्फ्लिक्ट करते हैं। एक्सप्लेन करने बोलेंगे तो ये लिखेंगे आप, ठीक है। चलिए आ जाइए दूसरे टॉपिक पे। दूसरा टॉपिक है the goals of five year plan. Five year plan के जो गोल्स होते थे वो क्या-क्या होते थे, तो अभी आपको पता है कुछ होते हैं जनरल गोल्स और कुछ होते हैं स्पेसिफिक गोल्स। तो यहाँ पे जनरल गोल्स के बारे में बात करेंगे। तो जनरली सभी फाइव ईयर प्लान्स के ये चार गोल होते हैं। एक है ग्रोथ, आप कोई भी प्लान बनाइए कंट्री में एक चीज़ होना चाहिए जो कि है ग्रोथ, ठीक है, इकोनॉमिक ग्रोथ। दूसरा है मॉडर्नाइजेशन, नया नया टेक्नोलॉजी कंट्री में आनी चाहिए। तीसरा है सेल्फ रिलायंस, कंट्री जितना हो उतना इंडिपेंडेंट रहे, दूसरे कंट्री पे ज़्यादा हम लोग का डिपेंडेंस ना रहे, ज़्यादातर सामान हम लोग खुद ही से प्रोड्यूस कर ले, इसको बोलते हैं सेल्फ रिलायंस। और तीसरा है इक्विटी, जो ग्रोथ हो रहा है उसका बेनिफिट सब में बटे, ऐसा नहीं कि कुछ लोग पैसा पे पैसा छापे जा रहे हैं और कुछ लोग गरीब कंगाल हुए जा रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, कंट्री में इक्विटी होना चाहिए। तो ये चार जो गोल्स है वो जनरल गोल्स है जो सभी फाइव ईयर प्लान पर पाए जाते हैं, ठीक है। अब इन चारों को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ग्रोथ को। ग्रोथ का मतलब होता है increase in the country's capacity to produce output of goods and services within the country. किसी भी कंट्री में जो गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करने का जो कैपेसिटी है, अगर वो कैपेसिटी बढ़ रहा है तो हम बोलते हैं कि कंट्री में ग्रोथ हो रहा है। फॉर एग्जांपल इंडिया में मान लीजिए, फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि एक करोड़ रुपए का सामान बन रहा है, ठीक है। फिर अब अगले साल क्या हुआ कि इंडिया का कैपेसिटी बढ़ गया, ज़्यादा मशीन्स आ गया, ज़्यादा इंडस्ट्री डेवलप हो गए, अब हम लोग यहाँ पे डेढ़ करोड़ रुपए का सामान बढ़ा पा रहे हैं। तो ग्रोथ क्या होगा, कितना इंक्रीज हुआ यहाँ से यहाँ तक, तो 0.5 करोड़ इतना रुपया इंक्रीज हुआ। तो यही, ये 0.5 करोड़ क्या बोलेंगे, ये कंट्री का ग्रोथ है। परसेंटेज टर्म्स में अगर बात करना चाहें तो 0.5 बाई 1 इंटू हंड्रेड कर देंगे तो 50% इंक्रीज हुआ होगा, ठीक है।
चलिए, तो ग्रोथ का मतलब लार्जर स्टॉक ऑफ कैपिटल, ज़्यादा मशीन रहे हमारे पास, या फिर आ, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जैसे कि ट्रांसपोर्ट, बैंकिंग, ये सब का लार्जर साइज रहे, या फिर आ, जो मशीन्स है और जो सर्विसेज है जैसे कि इनका ट्रांसपोर्ट और बैंकिंग का, इन सब का एफिशिएंसी बढ़ जाए, तो इन सब चीज़ों से क्या होता है, ग्रोथ होता है। तो किसी भी कंट्री का अगर ग्रोथ देखना है ना, तो उसका सबसे अच्छा इंडिकेटर क्या होता है, आप जीडीपी को देख लीजिए। ठीक है, आप किसी भी इकोनॉमी का क्या कीजिए, देखिए कि उसका जीडीपी कैसे ग्रोथ हो रहा है। अगर जीडीपी ग्रोथ हो रहा है तो आप बोल लीजिए कि कंट्री में इकोनॉमिक ग्रोथ हो रहा है, समझे कि नहीं। जीडीपी क्या होता है, आपको नेशनल इनकम पढ़ा चुके हैं हम, अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर एक बार देखिएगा, आपको ज़रूर उससे हेल्प मिलेगा। ठीक है, जीडीपी क्या होता है कि किसी भी कंट्री के अंदर जो भी गुड्स एंड सर्विसेज, जो भी final goods and services produce हुए हैं उसका वैल्यू क्या है, मार्केट वैल्यू, उसी को जीडीपी बोलते हैं। मान लीजिए India में वही आपको जो अभी एग्जांपल दिए थे कि अगर 100 करोड़ का सामान बन रहा है और ये अगले साल डेढ़ सौ, डेढ़ सौ करोड़ का सामान बन रहा है, समझ रहे, तो कितना का ग्रोथ हो जाएगा, 50 करोड़ का ग्रोथ हो जाएगा। तो जीडीपी कितना बढ़ा, 50 करोड़। तो ये जो 100 करोड़ 150 करोड़ बोल रहे हैं वो क्या है, value of goods and services है, और इसी को जीडीपी बोलते हैं। ठीक है, तो ग्रोथ देखना है मतलब आप क्या देख लेंगे कि कितना इंक्रीज हुआ है जीडीपी में, सिंपल सा बात यही है, समझ गए। आगे देखिए, और यहाँ पे ये चीज़ अज्यूम कर लिया जाता है कि जो ग्रोथ है ना वो क्या करेगा, ट्रिकल डाउन करेगा। ट्रिकल डाउन बोलने का मतलब क्या है कि अगर कंट्री में मान लीजिए पहले 100 करोड़ का सामान प्रोड्यूस होता था, अब 150 करोड़ का सामान प्रोड्यूस हो रहा है, तो ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि नहीं। इसका मतलब इसका जो 150 करोड़ का जो बेनिफिट है वो सभी लोगों में ये बेनिफिट बटेगा। ये बटने को क्या बोलते हैं, ट्रिकल डाउन बोलते हैं। ऐसा नहीं कि ये 150 करोड़ कुछ ही पैसे वाले लोग कमा रहे हैं और बाकी लोग कंगाल हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सिर्फ हम यहाँ पे एज्यूम कर ले रहे हैं कि ये ग्रोथ जो है वो ट्रिकल डाउन कर रहा है। ठीक है, इसलिए हम बोलते हैं कि जीडीपी देख के आप इकोनॉमिक ग्रोथ बता दे बता सकते हैं। आप देखिए किसी भी कंट्री का जो जीडीपी आता है, जो कंट्री में कितना गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुआ। अब कंट्री तो सिंपल सा कंट्री नहीं है, किसी भी कंट्री में तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी। ये लोग गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करेंगे, ये भी कुछ प्रोड्यूस करेंगे, ये भी कुछ प्रोड्यूस करेंगे। तीनों को जब हम ऐड करते हैं तब जाके तो हमें जीडीपी मिलता है, है कि नहीं। तो अगर मान लीजिए किसी भी कंट्री का जीडीपी अगर 100% है, उसमें मान लीजिए जो एग्रीकल्चर सेक्टर यानी जो प्राइमरी सेक्टर है वो तीस रुपये कमा के दे रहा है, और जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो मान लीजिए चालीस रुपये कमा के दे रहा है या फिर पचास रुपये कमा के दे रहा है मान लीजिए, और जो सर्विस सेक्टर है वो मान लीजिए बीस रुपये कमा के दे रहा है।
तीनों मिला के कितना हो गया, सौ रुपया, ठीक है। तो ये जो आप ऐसे करके डिवाइड कर दिए ना कि इस सौ रुपये का कॉम्पोजिशन है तीस रुपया प्राइमरी सेक्टर से, पचास रुपया इंडस्ट्रियल सेक्टर से और बीस रुपया सर्विस सेक्टर से, ये जो आप ऐसे करके बांट दिए, ये बांटने को ही क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन। इस टर्म को आप याद कर लीजिए, स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन, वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए, the contribution made by each of the sectors makes up the structural composition of the economy. कभी भी आप स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन टर्म सुने अपने ज़िंदगी में, कभी भी आप समझ जाइएगा कि वहाँ पे बात हो रहा है कि प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी ने कितना कितना कंट्रीब्यूट किया है जीडीपी में, उस चीज़ को बोलते हैं स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन। समझ गए? चलिए फिर आगे यहाँ पे मॉडर्नाइजेशन पे बढ़ने से पहले यहाँ पे कुछ बॉक्स का जिक्र है, उसको स्टडी कर लेते हैं, ठीक है। बॉक्स 2.4, 2.4 यहाँ पे है, इससे पहले ये, ये भी बॉक्स पढ़ लेते हैं। 2.3 एक बहुत फेमस हमारे कंट्री के स्टैटिस्टिशियन थे जिनका नाम है महालानोबिस। ये तो टाइटल है, पूरा नाम है इनका प्रशांत चंद्र महालानोबिस, शॉर्ट में हम बोलते हैं पीसी महालानो, महालानोबिस, ठीक है। इनको बोला जाता है आर्किटेक्ट है इंडियन प्लानिंग का, मतलब इंडियन प्लानिंग का जो मेन स्ट्रक्चर है ना वो इन्होंने ही तैयार किया था। अब ये क्यों इतना ना, इनका नाम इतना फेमस है, चलिए कुछ बात जान लेते हैं, ये सब एग्जाम में आ सकता है। देखिए, प्लानिंग सही तौर से स्टार्ट हुआ था सेकेंड Five Year Plan से ही, क्योंकि सेकेंड Five Year Plan में ही इन्होंने काफ़ी ज़्यादा दिमाग दे दिया था, दिमाग लगाया था, ठीक है। ये जो सेकेंड Five Year Plan था ये बेस्ड था on the ideas of महालानो, महालानोबिस। ये याद रखिएगा, एमसीक्यू के रूप में आता है, ठीक है, कि सेकेंड Five Year Plan महालानोबिस का कंट्रीब्यूशन कौन सा Five Year Plan में सबसे ज़्यादा था, तो सेकेंड Five Year Plan, ठीक है। तो इसी सेंस में इनको बोला जाता है आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग। देखिए, इनका जन्म हुआ था कलकत्ता, चलिए ये सब तो ठीक है। अ, इन्होंने एक, अ, दो सोसाइटी को इस्टेब्लिश किया था, ये रहा, दो इंस्टीट्यूट को इस्टेब्लिश किया था। एक का नाम है इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट आईएसआई, बहुत ही रिप्यूटेड और फेमस इंस्टीट्यूट है कलकत्ता में, ठीक है। और इन्होंने एक जर्नलिस्ट भी स्टार्ट किया था जिसका नाम है संख्या, जो भी, जो कि आज के टाइम में भी काफ़ी एक रेस्पेक्टेड फोरम है स्टैटिस्टिशियन के लिए। ये लोग यहाँ पे अपना आइडिया डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो आज भी ये जो इंस्टीट्यूट है इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट, इसमें एडमिशन लेने के लिए काफ़ी टफ कंपटीशन होता है। आप भी Class 12 के बाद चाहे तो इसमें एडमिशन लेके पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है, आप स्टैटिस्टिशियन बन जाएंगे, समझे कि नहीं। तो वही यहाँ पे लिखा है कि, अ, both ISI Indian statistical institute और संख्या, ये दोनों आज के डेट में भी काफ़ी ज़्यादा रिगार्डेड है, काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट लेते हैं स्टैटिस्टिशियन और इकोनॉमिस्ट से all over the world to this day. पूरा वर्ल्ड में फेमस है ये दोनों चीज़, ठीक है। फिर और कुछ यहाँ पे तो उतना नहीं लिखा है, और इनके बारे में कुछ बात बताया हुआ है, देखिए। सेकंड प्लान जब बन रहा था ना, सेकंड Five Year Plan, तो महालानोबिस क्या किए थे, कई सारे इकोनॉमिस्ट को इनवाइट किए थे अब्रॉड के, ठीक है, India के भी और अब्रॉड के भी, कि आप आइए और मुझे एडवाइस दीजिए। और कुछ इकोनॉमिस्ट तो ऐसे भी थे जिनको बाद में जाकर नोबेल प्राइज़ मिला। मतलब महालानोबिस जो थे ये किसी के अंदर जो टैलेंट है उसको पहचानने में काफ़ी माहिर थे। इनको पता था कि ये लोग काफ़ी टैलेंटेड है, भले ही उस समय इनको नोबेल प्राइज़ नहीं मिला हुआ था, ठीक है, इन लोगों को, लेकिन तभी भी महालानोबिस इनको इन्वाइट किए थे कि आइए आप मुझे थोड़ा एडवाइस दीजिए। फिर इन लोगों को बाद में जाकर नोबेल प्राइज़ भी मिला, ठीक है। इसके अलावा महालानोबिस का ये एक खास बात था कि ये आ, वैसे लोगों को भी इन्वाइट किए थे जो कि काफ़ी क्रिटिकल थे सोशलिस्ट प्रिंसिपल के। मतलब महालानोबिस का जो ऐसे लोग जो महालानोबिस से एग्री नहीं करते थे, महालानोबिस उनके उनसे भी एडवाइस लेते थे, समझे कि नहीं। और यही एक काफ़ी बड़ा पहचान होता है अपने ग्रेट एक बड़े स्कॉलर का, बड़ा ज्ञानी का, ठीक है, कि वो अपना आलोचक से भी, अपना क्रिटिक से भी एडवाइस लेता है, समझे कि नहीं। वही सब बात यहाँ पे लिखा हुआ है। काम काम का बात जो है वही इतना याद रखिए कि सेकंड Five Year Plan में इनका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन था और इनको आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आगे है दूसरा गोल को डिस्कस करते हैं जो कि है मॉडर्नाइजेशन। मॉडर्नाइजेशन का सिंपल सा मतलब है ये, adoption of new technology is called modernisation. अगर कंट्री के अंदर नए नए मशीन्स आ रहे हैं, ठीक है, जिससे कंट्री का प्रोडक्शन बढ़ रहा है गुड्स एंड सर्विसेज का, तो कंट्री में क्या हो रहा है बोलेंगे मॉडर्नाइजेशन हो रहा है। लेकिन मॉडर्नाइजेशन का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप नए नए टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते जाए। मॉडर्नाइजेशन का मतलब ये भी है कि कंट्री का जो सोसाइटी है उसका जो आउटलुक है, नज़रिया है, वो भी बदले। खासकर से जो वुमेन का रिकॉग्निशन है वो काफ़ी बढ़े, वुमेन और मेन को इक्वल राइट्स मिले। अगर ऐसा हो गया ना, तब हम बोलेंगे कि कंट्री सही मायने में मॉडर्नाइज हुआ है। ट्रेडिशनल सोसाइटी में क्या होता है कि वुमेन और वुमेन घर का काम करते हैं, घर में रहते हैं और मेन बाहर काम करते हैं। लेकिन कंट्री सोसाइटी सही मायने में तभी मॉडर्न बनेगा, तभी मॉडर्नाइज होगा जब वुमेन भी वर्क प्लेस में, जैसे कि बैंक, फैक्ट्री, स्कूल्स, यहाँ पे भी मेन की तरह ही इक्वली कंट्रीब्यूट करे, तब सोसाइटी सही मायने में मॉडर्नाइज होगा। ये बात हम आपको क्यों बताएं, क्योंकि ये जो रेड अंडरलाइन किए हुए ये सीधा स्टेटमेंट यहाँ से यहाँ तक लिख देंगे और बोलेंगे एक्सप्लेन कीजिए इस बात को, ठीक है। तो आपको ये चीज़ एक्सप्लेन करना है। ये सारा अच्छे तरीके से हम डिटेल आंसर वेबसाइट पर डाल दिए हैं, जाके प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। अब ये आप सिर्फ समझ के छोड़ते चलिए। तीसरा गोल है सेल्फ रिलायंस का, ठीक है।
किसी भी नेशन को अगर ग्रोथ करना है तो वो दो तरीके से कर सकता है। क्या तो वो अपने रिसोर्सेज को यूज़ करके ग्रोथ कर सकता है, या फिर वो चाहे तो रिसोर्सेज को दूसरे कंट्री से इंपोर्ट करवा सकता है और बदले में पैसा देके सामान इंपोर्ट करवा लिया, ठीक है। इस दो तरीके से कंट्री ग्रोथ कर सकता है। लेकिन जो हमारा फर्स्ट जो सेवन Five Year Plan था ना, देखिए हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं 1950 से लेके 1990 तक, है कि नहीं। तो यहाँ से फर्स्ट Five Year Plan 1951 से स्टार्ट हुआ, से लेके Seventh Five Year Plan जो कि था 1990 तक, यही पीरियड तो हम स्टडी कर रहे हैं। तो इस पूरे पीरियड में सेल्फ रिलायंस के ऊपर काफ़ी जोर दिया गया। सेल्फ रिलायंस का मतलब होता है कि आप इंपोर्ट जो है ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड कीजिए। इंपोर्ट का मतलब क्या है कि दूसरे कंट्री से सामान मंगवाना, उसी को तो इंपोर्ट बोलते हैं। तो आप इंपोर्ट सिर्फ उन्हीं सामान का कीजिए जो कि आप कंट्री के अंदर प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसी को सेल्फ रिलायंस कहते हैं। वही रहा, यहाँ पे क्या लिखा है कि avoiding imports of those goods which could be produced in India itself, ठीक है। और ऐसा पॉलिसी अपनाना जरूरी क्यों था, तो इसके लिए यहाँ पे दो रीज़न दिया हुआ है। ऐसा पॉलिसी हम इसलिए अपनाएं, पहला रीज़न ये है कि हम फॉरेन कंट्रीज़ पे ज़्यादा डिपेंडेंट ना हो जाए, खासकर से फूड के लिए। जब इंडिया आज़ाद हुआ था ना, तो हम लोग हम लोग का हालत ये था, एग्रीकल्चर तो, तो हालत ख़राब था उसका, तो हम लोग फूड भी जो है वो इंपोर्ट करवाते थे, बाहर से खाना मंगवाते थे, ठीक है। खासकर से यूएसए पे, यूएसए से, अमेरिका से बहुत ज़्यादा फूड इंपोर्ट होता था, तब हमारे देश को खाना मिलता था, ये हालत था, ठीक है। तो इसी चीज़ को सुधारने के लिए हम लोग क्या कर रहे थे, सेल्फ रिलायंस पे काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रहे थे, समझे कि नहीं। वही यहाँ पे लिखा है कि this policy was considered a necessity in order to reduce our dependence on foreign countries specially for food, ठीक है। और दूसरा रीज़न ये भी था कि हमारे अंदर ये डर था कि हम अगर ज़्यादा दूसरे कंट्री पे डिपेंडेंट हो गए फूड के लिए, फॉरेन टेक्नोलॉजी के लिए, मशीन्स के लिए, तो इससे क्या होता है कि इंडिया का जो आज़ादी है ना वो काफ़ी कंट्रोल में आ जाएगा फॉरेन इंटरफेरेंस के। मतलब अगर मान लीजिए अगर हम किसी एक कंट्री से बहुत ज़्यादा मशीन्स मंगा रहे हैं, बहुत ज़्यादा फूड मंगा रहे हैं, टेक्नोलॉजी मंगा रहे हैं, ठीक है, तो कल को मान लीजिए ये कंट्री का मूड चेंज हुआ या फिर कोई बात आ, कुछ अनबंध हो गया दोनों कंट्री के बीच में, ठीक है, तो ये कंट्री का ऊपर पूरा हो जाएगा कि चलो सप्लाई बंद कर देते हैं, तब तो हमारा कंट्री का हालत ख़राब हो जाएगा, हम लोग पूरा पूरी इस पर डिपेंडेंट हो जाएंगे, काफ़ी वल्नरेबल हो जाएंगे। यहाँ पे एक वर्ड यूज़ किया था वल्नरेबल, ठीक है। तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए, इसलिए हम लोग क्या कर रहे थे, काफ़ी ज़्यादा सेल्फ रिलायंस पे फोकस कर रहे थे, समझे कि नहीं। तो ये दो रीज़न याद रखिएगा क्यों हम लोग फर्स्ट सेवन Five Year Plan तक, वन से लेकर Seventh Five Year Plan तक क्यों सेल्फ रिलायंस पे इतना फोकस किए थे, इसके लिए ये दो रीज़न आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है।
अब आ जाइए तीसरे चौथे गोल पे, जो कि है इक्विटी। इक्विटी भी होना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है कि आप कंट्री के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, मॉडर्नाइज भी हो गया सोसाइटी, लेकिन हो सकता है कि वहाँ पे ज़्यादातर लोग गरीबी में भी रह रहे हो। ऐसा तब होगा जब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ना हो तब। एवरी इंडियन को जो है उसका बेसिक नीड मिलना चाहिए। बेसिक नीड क्या है? रोटी, कपड़ा, मकान। तो यहाँ पे सिर्फ रोटी के बारे में लिखा है, मकान के बारे में लिखा है, कपड़ा नहीं लिखा है। एजुकेशन, हेल्थ केयर, ये चीज़ जो है बेसिक नेसेसिटी है किसी भी सिटीजन का, ठीक है। और जो इनइक्वालिटी है वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन में, वो कम से कम होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो ये हमने चारों गोल डिस्कस कर लिया। सबके बारे में छोटा छोटा पॉइंट याद कर लेना है, आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। अभी आप सिर्फ समझ के छोड़ दीजिए। वेबसाइट में जब आप क्वेश्चन आंसर प्रिपेयर करेंगे ना तो आपको बहुत ईजी पड़ेगा ये। चलिए, तो हमने गोल्स देख लिया। अब हम एनालाइज करेंगे कि हमारा कंट्री कैसे परफॉर्म किया इस टाइम पीरियड के बीच में, 1950 से लेकर 1990 तक, यानी फर्स्ट Five Year Plan से लेकर सेवन Five Year Plan तक हमारा कंट्री कैसे परफॉर्म किया। ये चीज़ हम एनालाइज करेंगे तीन सेक्टर को देख के। पहला है एग्रीकल्चर सेक्टर को देखेंगे कि इसका हालत क्या रहा इस टाइम पीरियड में, फिर इंडस्ट्री को देखेंगे कि इसका हालत क्या था इस टाइम पीरियड में, और फिर ट्रेड को देखेंगे कि ट्रेड का हालत क्या था इस टाइम पीरियड में। समझे कि नहीं? चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एग्रीकल्चर को। एग्रीकल्चर में देखिए क्या लिखा हुआ है। हमें पता था कि कॉलोनियल रूल के टाइम पे हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर का ना ही ग्रोथ था ना ही इक्विटी था। इंटरमीडिएरीज भरे पड़े थे, बड़े बड़े लैंडलॉर्ड थे जिनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन था, जो टेनेंट से जो पुअर लैंडलेस लेबरर थे वो काफ़ी ज़्यादा थे, तो इक्विटी था नहीं, ठीक है, रिच पुअर का गैप काफ़ी ज़्यादा था और ग्रोथ भी था नहीं, ठीक है। तो हमारे पॉलिसी मेकर्स को ये इशू को एड्रेस करना था। इसको उन्होंने एड्रेस किया दो तरीके से। पहला, वो लोग लैंड रिफॉर्म लेके आए, और दूसरा वो लोग Green Revolution जिसको एच वाई बी सीड्स का इम्प्लीमेंटेशन ये लेके आए, ठीक है। चलिए दोनों को डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है लैंड रिफॉर्म। इंडिपेंडेंस के टाइम में हमारा जो लैंड टेन्योर सिस्टम था, लैंड टेन्योर सिस्टम का मतलब है कि अगर कंट्री में बहुत सारा लैंड है अगर, तो ये लैंड किसका कंट्रोल में है, कौन ये लैंड का मालिक है, कौन खेती कर रहा है, इसको बोलते हैं लैंड टेन्योर सिस्टम, ठीक है। तो ये लैंड टेन्योर सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा इंटरमीडिएरीज थे, बिचौलिए लोग थे। बिचौलिए लोग मतलब जैसे कि जमींदार्स हो गए, जागीरदार्स हो गए, ये लोग ये लोग कौन थे? ज़मीन तो इनका ही है, ज़मींदार का है, ठीक है। तो ये लोग खुद खेती नहीं करते थे, बल्कि कोई टेनेंट को, कोई एक किसान को रख लेंगे कि आओ तुम यहाँ पे खेती करो, ठीक है, बदले में ये लोग कुछ एक फिक्स्ड अमाउंट टेनेंट को देते थे, ठीक है, फिक्स्ड अमाउंट दे दे या फिर जैसे तय तय हो वैसे करके ये लोग खेती करते थे, और जो भी फसल होगा वो ज़मींदार का होगा, ठीक है, ऐसा कुछ शेयर था। तो ऐसा फीचर था उस समय में।
ये रहा, ये जो ज़मींदार जागीरदार जागीरदार थे, ये लोग खाली मेयरली सिर्फ रेंट कलेक्ट करते थे from actual tillers of the soil, और उस लैंड को इम्प्रूव करने के लिए एकदम भी कंट्रीब्यूट नहीं करते थे। इसलिए हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर का जो प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी लो था। हम लोग यूएसए से काफ़ी ज़्यादा फूड इंपोर्ट करते थे, समझे कि नहीं? तो हम चाहते थे कि एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या आए, इक्विटी आए, बराबरी आए। तो इस इक्विटी को लाने के लिए हमें क्या लाना था, लैंड रिफॉर्म लाना था, लैंड में कुछ बदलाव करना था, ठीक है। तो लैंड रिफॉर्म का मतलब है change in the ownership of land holdings. अभी ये लैंड पे जिसका कंट्रोल है उसका कंट्रोल हटा के जो एक्चुअल टिलर्स है उनको लिए लैंड दे दिया जाए, इसी को बोलते हैं लैंड रिफॉर्म, ठीक है। Change in the ownership of land holding, समझ गए। तो आज़ादी के ठीक एक साल बाद कई सारे स्टेप्स लिए गए ताकि इन इंटरमीडिएट्स को एबोलिश किया जाए और जो टिलर्स है उनको ओनर्स ऑफ लैंड बना दिया जाए। बहुत इंपॉर्टेंट ये आप टॉपिक पढ़ रहे हैं, ठीक है, इसको ध्यान से समझिएगा। आइडिया ये था, हम क्यों चाहते थे कि जो एक्चुअल टिलर है, जो एक्चुअल जो खेती करता है उसी को ये लैंड मिल जाए। ऐसा हम क्यों चाहते थे? ऐसा इसलिए चाहते थे क्योंकि जब इसको हम ओनरशिप दे देंगे ना, तब इसके अंदर क्या होगा, एक इंसेंटिव यानी एक चाह पैदा होगा कि चलो ज़्यादा ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं। ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे इसका मतलब इनको ज़्यादा प्रॉफिट होगा। पहले क्या था, इसमें प्रोड्यूस हो ना हो, जितना भी हो उस उतना अमाउंट ज़मींदार को दे देना है। ज़मींदार भी ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है इसमें खर्चा करने को, और टिलर क्यों खर्चा करेगा, प्रॉफिट हो लॉस हो इसको तो कोई मतलब नहीं है, ज़मींदार इसको फिक्स्ड अमाउंट दे ही रहा है, ठीक है, सैलरी के रूप में, तो इसको ज़्यादा मतलब नहीं था। लेकिन जब टिलर को ओनर बना दिया गया, ओनरशिप दे दिया गया, तब टिलर के पास क्या था, एक इंसेंटिव था, एक चाह था कि वो लैंड को थोड़ा इम्प्रूव करे, लैंड में थोड़ा इन्वेस्ट करे ताकि इम्प्रूवमेंट आ सके, ठीक है। तो ये लॉजिक से क्या किया गया, लैंड रिफॉर्म लाया गया, मतलब जो टिलर्स है उसको ओनर बना दिया गया, सम, समझे। यहाँ पे बोला गया कि ये बॉक्स 2.5 देखने को बोला गया है, चलिए देख लेते हैं। ओनरशिप एंड इंसेंटिव देखिए कैसे होता है। The policy of land to the tiller, tiller को लैंड मिलना चाहिए, ये जो पॉलिसी है ये इस चीज़ पे बेस्ड है कि जब तब क्या होगा, कल्टीवेटर ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे इन इंक्रीजिंग आउटपुट अगर उनको ओनर बना दिया जाए तो, ठीक है। ओनरशिप मिलने का बाद प्रॉफिट इनका बढ़ जाएगा, ठीक है। अभी क्या होता है, जो टेनेंट होते हैं जो सिर्फ रेंट के ऊपर काम करते हैं उनको ज़्यादा बेनिफिट मिलता नहीं है, बिके या फिर नहीं बिके, ठीक है, रोटन फ्रूट्स हो फ्रेश फ्रूट हो, सबको एक साथ पैक करके बेच देते थे, ठीक है। तो ऐसा गलत काम ये लोग नहीं करेंगे जब इनको ऑनरशिप मिल जाए मिल जाए तो, ठीक है। वही बात यहाँ पे पूरा लिखा है, आप एक बार पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा काम का है नहीं। आगे आ जाते हैं।
तो अभी तक हमने समझा कि एग्रीकल्चर सेक्टर में इक्विटी लाने के लिए लैंड रिफॉर्म्स लाया गया। लैंड रिफॉर्म के साथ साथ एक और चीज़ किया गया जो कि है लैंड सीलिंग, ये भी किया गया। अब ये क्या होता है देखिए, लैंड सीलिंग का मतलब होता है fixing the maximum size of land which could be owned by an individual. एक इंडिविजुअल कितना अमाउंट ऑफ लैंड खरीद सकता है, इसी को बोलते हैं लैंड सीलिंग। सीलिंग मतलब फिक्स कर देना कोई चीज़ को। वो यहाँ पे लिखा है, इसका पर्पज़ ये था कि ज़्यादातर लैंड जो है वो कुछ ही हाथों में ना रह जाए, लैंड का जो वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो। पहले क्या था कि एक इंसान कितना भी लैंड खरीद सकता है, ठीक है, बोल उसके पास पैसा होना चाहिए, लेकिन अब लैंड सीलिंग ला दिया गया, मतलब एक इंसान फॉर एग्जांपल मान लीजिए एक एकड़ के बाद और ज़मीन नहीं खरीद पाएगा, ठीक है, तो ऑटोमेटिक जो ज़मीन बचा हुआ है वो दूसरे इंसान को मिलेगा, सब में बराबर लगभग ठीक ठाक डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, ठीक है, लैंड सीलिंग का वजह से। तो ये दो रिफॉर्म्स लाया गया, सबसे पहला लैंड रिफॉर्म, दूसरा है लैंड सीलिंग। समझ गए दोनों, दोनों का डेफिनेशन और नाम याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं इसका इम्पैक्ट क्या पड़ा, ठीक है। सबसे पहला लैंड रिफॉर्म का इम्पैक्ट देखते हैं। तो कई सारे ज़मींदार को बैन कर दिया गया, ठीक है, और जो टेनेंट्स है उनको ओनरशिप राइट दे दिया गया। इससे एग्रीकल्चर सेक्टर का जो ग्रोथ है वो थोड़ा इंक्रीज हुआ और आउटपुट भी इंक्रीज हुआ, पॉजिटिव इम्पैक्ट तो पड़ा, लेकिन इसका कई सारा चैलेंजेस भी आया जो कि नेगेटिव इम्पैक्ट है, वो हम यहाँ पे देख रहे हैं। अभी जो हम पढ़ने वाले हैं वो ये पढ़ने वाले हैं कि ये लैंड रिफॉर्म का क्या क्या नेगेटिव पॉइंट है, क्या क्या चैलेंजेस इसको फेस करना पड़ा, वो देखने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहला चैलेंज ये है कि कुछ एरियाज ऐसे थे जहाँ पे जो पहले के ज़मींदार थे ना, वो ज़मींदार क्या किए, continue to own large areas of land by making use of some loopholes in the legislation. Country में ये लॉ तो पास हो गया कि लैंड रिफॉर्म्स, लैंड रिफॉर्म्स आ गया, ठीक है, मतलब जमींदार जागीरदार ये सबको एबोलिश कर दिया गया, लेकिन ये लॉ में कई सारे लूप होल्स थे, ठीक से इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, तो कुछ लाइन को छेड़छाड़ करके ये लोग क्या किए, जो जमींदार थे वो अभी भी वो अपने ज़मीन पे कंट्रोल बनाए हुए रखे हुए थे, ठीक है, भले ये जमींदार इस पर खेती नहीं कर रहे, ज़मीन अभी भी इन, इनका ही था, एक्चुअल टीलर को, टीलर को नहीं मिला, ठीक है। तो पहला ड्रॉबैक ये हुआ कि ये लोग कुछ loop holes in the legislation, कानून, कानून ठीक से बना नहीं, कुछ उसका फ़ायदा उठा के ये लोग अभी भी लैंड को ओन किए हुए थे। दूसरा चैलेंज पे बात करते हैं। दूसरा चैलेंज ये है, जब ज़मींदार लोग ये देखे कि अब टीलर्स को ही ज़मीन मिल रहा है, तो ये लोग क्या किए, इन टीलर्स को भगा दिए यहाँ से, इन टेनेंट्स को यहाँ से भगा दिए, ठीक है, और सरकार को दिखाने लगे कि हम लोग तो खुद ही खेती कर रहे हैं, तो सरकार बोले अच्छा है अगर तुम खेती कर रहे हो तो ये ज़मीन भी तुम्हारा ही होगा, समझे कि नहीं। वो यहाँ पे लिखा है कि टेनेंट्स वेर एविक्टेड, भगा दिया गया, और लैंड ओनर जो थे वो क्लेम करने लगे to be self cultivator, actual tiller, बोलने लगे हम ही लोग कल्टिवेट करते हैं, और इससे उनको लैंड का ओनरशिप मिल गया। ये दूसरा चैलेंज है, ठीक है।
तीसरा चैलेंज ये है कि कई जगह पे टीलर्स को तो ये लैंड मिल गया, लेकिन ये टीलर्स पैसे वाले थे, ठीक है। जो एक्चुअली जो गरीब लेबरर थे ना, जैसे कि शेयर क्रॉपर हो गए, लैंडलेस लेबरर हो गए, इनको ज़्यादा बेनिफिट पहुंचा नहीं इस लैंड रिफॉर्म से, ठीक है। ये तीन चैलेंजेस जो था वो फेस करना पड़ा लैंड रिफॉर्म को, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे लैंड सीलिंग का क्या हालत था, इसको कुछ चैलेंजेस फेस करना पड़ा कि नहीं, तो इसको भी चैलेंजेस फेस करना पड़ा। देखिए इसको यहाँ पे तीन चैलेंज फेस करना पड़ा। लैंड सीलिंग फेस्ड हर्डल्स, पहला चैलेंज ये है। लैंड सीलिंग क्या है याद है कि भूल गए? लैंड सीलिंग मतलब ये फिक्स कर दिया गया कि एक इंसान कितना लैंड खरीद सकता है। तो इसका चैलेंज ये था कि जो बड़े बड़े लैंडलॉर्ड थे ना, वो लोग क्या किए, कोर्ट्स में जाके इस लॉ के खिलाफ चैलेंज कर दिए, ठीक है। जा रहे ये तो गलत है, कोई इंसान कितना लैंड खरीदेगा ये गवर्नमेंट कैसे फिक्स कर सकती है, इसको कोर्ट में चैलेंज कर दिए, ठीक है। जिस वजह से ये लॉ इंप्लीमेंट होने में काफ़ी डिले हो गया। ये पहला चैलेंज हो गया, ठीक है। दूसरा चैलेंज ये है कि ये बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स इसी डिले का फ़ायदा उठा के क्या किए, जो ज़मीन था, पहले मान लीजिए एक लैंडलॉर्ड के पास बहुत बड़ा ज़मीन था, अब क्या किए, ये अब कुछ ज़मीन अपना बीवी का नाम, कुछ ज़मीन अपना बेटा का नाम, कुछ ज़मीन अपना भाई का नाम, चाचा का नाम, ऐसे करके अपने ही क्लोज रिलेटिव्स में वो ज़मीन रजिस्टर करवा लिए। तो इसलिए ये लोग ये इस नियम से बच गए कि एक इंसान के पास इतना ही ज़मीन है, है तो एक ही परिवार का, समझ रहे, अपना ही है सब, लेकिन अलग अलग नाम पे रजिस्टर हो गया। तो ये दूसरा चैलेंज हो गया। और तीसरा चैलेंज ये है कि यहाँ पे भी कई सारे लूप होल्स थे लेजिस्लेशन में, उस लूप होल्स का फ़ायदा उठा के ये बड़े बड़े लैंडलॉर्ड अभी भी वो लैंड को रिटेन कर रहे, रखे हुए अपने पास, ठीक है। लेकिन खुशी का बात यह है कि ये जो लैंड सीलिंग है ना, ये दो स्टेट में काफ़ी अच्छा काम किया, एक है केरला और दूसरा है वेस्ट बंगाल। ये दो स्टेट में काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट हुआ। बस इतना बात आप यहाँ से याद रखिए, ठीक है। चलिए, तो हम पढ़ रहे हैं क्या, एग्रीकल्चर सेक्टर। एग्रीकल्चर सेक्टर में हमने देख लिया इक्विटी लाने के लिए land reform, land ceiling implement किया गया, क्या है क्या नहीं है, क्या चैलेंज फेस किया वो हमने देख लिया। अब बात करते हैं Green Revolution के बारे में, ठीक है। एग्रीकल्चर सेक्टर ही कंटिन्यू हो रहा है। Green Revolution के बारे में सबसे पहला पॉइंट ये है कि इंडिपेंडेंस के टाइम में लगभग 75% जो कंट्री का पॉपुलेशन था वो एग्रीकल्चर सेक्टर पे डिपेंडेंट था। मतलब कंट्री में अगर 100 लोग हैं तो 100 लोग में से 75 लोग ऐसे थे जो एग्रीकल्चर सेक्टर से कमा के खा रहे हैं, ठीक है। प्रोडक्टिविटी काफ़ी लो था, सबको पता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी काफ़ी ओल्ड था, obsolete technology, absence of required infrastructure, ठीक है, ये मेन रीज़न था लो प्रोडक्टिविटी होने का। और इंडियन जो फार्मर थे वो मानसून पे डिपेंडेंट थे, अगर बारिश इधर उधर हुआ तो ये लोग, ये फार्मर्स का क्रॉप भी फेल हो जाता था, ठीक है। तो स्टैग्नेशन जो था ना, ये जो इतना बुरा हालत था एग्रीकल्चर सेक्टर का, ये बुरा हालत को तोड़ा किसने? Green Revolution ने तोड़ा। Green Revolution का मतलब क्या होता है?
Increase in the production of food grains resulting from the use of high yielding variety seeds, especially for wheat and rice. Country में क्या होता है कि फूड ग्रेन का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, ठीक है। कैसे बढ़ जाना? आप नॉर्मल सीड नहीं यूज़ यूज़ कर रहे हैं, आप ऐसे सीड यूज़ कर रहे हैं जो कि हाई यील्डिंग वैरायटी के हो। ये मान लीजिए पहले आप गेहूं का बीज बोते थे तो कुछ ही चार पाँच के जी चावल होता था, लेकिन सॉरी गेहूँ होता था। अब मान लीजिए एच वाई वी वेराइटी, इस वैरायटी का अगर सीड बो रहे हैं तो आपको चार पाँच के जी गेहूँ का जगह पे चालीस पचास के जी गेहूँ बढ़ उपज हो रहा था, ठीक है। मतलब ये सीड्स ऐसे होते हैं जिसमें बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ करके कुछ इनका जीन में चेंज करके फीचर चेंज कर, कर दिया जाता था, जिससे कि ये ऐसे मतलब ये लोग बहुत ज़्यादा फल बियर करने लग गए, समझे कि नहीं। तो इसको एच वाई वी सीड्स बोलते हैं। खासकर से इस टाइप के सीड्स जो है वो राइस और वीट के राइट राइस और वीट का इम्प्लीमेंट किया गया था, ठीक है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी है, हम लोग ऐसा ही बीज क्यों ना सभी फसल का लगा दिया जाए, ठीक है। आलू हो गया, जो भी सब्जी है, चावल, गेहूँ, शुगर केन, कॉटन, ये सब का अगर एच वाई वी सीड्स अगर हम यूज़ कर ले और ज़्यादा ज़्यादा फसल करने लगे तब तो हमारा कंट्री काफ़ी रिच हो जाएगा, आप ऐसा सोच रहे होंगे, ठीक है। लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजी है ना एच वाई वी टेक्नोलॉजी, ये हमारे कंट्री में नहीं बनाया गया है, ये टेक्नोलॉजी किसी और कंट्री के साइंटिस्ट लोग मिलकर बनाए हुए हैं, ठीक है। अगर हम सारा इनका ही बनाया हुआ बीज अगर हम यूज़ करने लग जाए तो फिर से वही बात समझ रहे हैं, हमारे सेल्फ रिलायंस को काफ़ी ज़्यादा खतरा पहुँचेगा, हम लोग इस कंट्री पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाएंगे, क्योंकि अगर हम इनका बीज अपने फार्मर्स को देने लग गए तो ये फार्मर तो सिर्फ यही बीज यूज़ करने लग जाएंगे क्योंकि ये बीज काफ़ी अच्छा होगा, ठीक है। लेकिन मान लीजिए बाई चांस अगर फ्यूचर में जाके ये कंट्री अगर ये बीज का सप्लाई रोक देता है तब तो हमारा कंट्री भूखा मर जाएगा, है कि नहीं। तो इसलिए हम सारा फसल में ये टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस नहीं किए थे, हम सिर्फ राइस और वीट का ही ये सीड्स लेके आए थे और इम्प्लीमेंट किए थे Green Revolution में। बात अगर समझ रहे कि नहीं? चलिए फिर आगे देखिए। लेकिन ये सीड को इस्तेमाल करने का कुछ कंडीशन भी था। कंडीशन ये था कि इसमें फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड का करेक्ट क्वांटिटी में इस्तेमाल करना ज़रूरी था। आप फर्टिलाइज़र पेस्टिसाइड कम दे देंगे तो नहीं चलेगा, फसल उतना अच्छा नहीं होगा, ज़्यादा दे देंगे तो भी हानिकारक है, मिट्टी खराब हो जाएगा, ठीक है। और इसके साथ साथ फर्टिलाइज़र पेस्टिसाइड के साथ साथ water, regular supply of water ये भी चाहिए था, मतलब इरिगेशन फैसिलिटी चाहिए होगा। अगर आप ये तीन चीज़ फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड और वाटर अगर दे दें तब ये एच आई वी सीड अच्छा फसल देगा, ठीक है। और साथ ही साथ ये जो इनपुट्स है ना, फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड और वाटर, इनका करेक्ट प्रोपोर्शन होना चाहिए, करेक्ट रेशियो में। अगर आप फर्टिलाइज़र एक के जी यूज़ कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो हो सकता है इसको आपको दो के जी यूज़ करना पड़े। ऐसा नहीं कि आप ये आप एक के जी यूज़ कर दिए और इसको भी एक के जी यूज़ कर रहे हैं, तो ये काम नहीं चलेगा, ठीक है। करेक्ट रेशियो में यूज़ करना पड़ेगा, वो वाइटल है, ठीक है। चलिए तो इसका मतलब था कि फार्मर्स को अगर इसका फ़ायदा उठाना है तो उनको रिलायबल इरिगेशन फैसिलिटी चाहिए था, साथ ही साथ ये जो फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड खरीदने के लिए फाइनेंशियल जो सपोर्ट है, पैसा है, वो भी चीज़ चाहिए था। तो इसीलिए Green Revolution का दो फेज़ है, दो फेज़ में इसको इम्प्लीमेंट किया गया। First phase of Green Revolution था और दूसरा था second phase of Green Revolution. First phase जो था वो मिड 1960 से, मतलब अप्रॉक्स 1965 से लेकर 1975 तक first phase of Green Revolution आया, ठीक है। यहाँ पे ये तीन स्टेट पर फोकस किया गया, पंजाब, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, क्योंकि ये काफ़ी एफ्लुएंट स्टेट है, रिच स्टेट थे, तो यहाँ पे पहले से अच्छा खासा फर्टिलाइजर फैसिलिटी है, ठीक है, सॉरी इरिगेशन फैसिलिटी था, फार्मर के पास पैसा भी था, ठीक है, फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड खरीदने का, तो यहाँ पे इसको ज़्यादा प्रमोट किया गया, ठीक है। इसके बाद जब ये तीन एरिया डेवलप हो गए तब second phase of Green Revolution start किया गया 1975 से लेकर 1985 तक, ठीक है, मिड नाइनटीन एटीज़ मतलब 1985 अप्रॉक्स। तो यहाँ पे जो बाकी स्टेट्स है वहाँ पे ये टेक्नोलॉजी स्प्रेड हुआ, ठीक है, और बेनिफिट सबको मिला। तो बेनिफिट काफ़ी ज़्यादा हुआ Green Revolution से। देखिए सबसे पहला, it enabled India to achieve self sufficiency in food grains. अब हमें बाहर से खाना मंगाने का ज़रूरत नहीं था, हम लोग सेल्फ सफिशिएंट हो गए फूड में, जो कि काफ़ी ज़रूरी था। India no longer had to be at the mercy of America. America के रहम करम पे जीना अब हमें बंद, मतलब बंद बंद करने का टाइम आ चुका था कि अब अमेरिका में उतना डिपेंडेंट हो जाए, ठीक है, और दूसरे नेशन पे भी हम उतना डिपेंडेंट नहीं थे फूड के लिए, समझे। चलिए अब अगला पॉइंट है एग्रीकल्चर में हमें पता है एग्रीकल्चर का आउटपुट बढ़ गया, एग्रीकल्चर का ग्रोथ रेट भी बढ़ गया, ठीक है, लेकिन ये ग्रोथ और आउटपुट तभी तक तब तक काम का नहीं है जब तक कि आप इसको मार्केट में ना बेचते। फॉर एग्जांपल मान लीजिए पहले पाँच के जी चावल उपज रहा था, अब मान लीजिए पाँच के जी से बढ़ के आप ये पचास के जी उपज कर रहे हैं, और मान लीजिए पचास के जी खुद ही का खुद ही वो किसान खुद ही कंज्यूम कर ले रहा है, मार्केट में कुछ बेच ही नहीं रहा है, तब तो ये ग्रोथ और आउटपुट का कोई उतना ज़्यादा बेनिफिट मिला नहीं, ठीक है। ये बेनिफिट तब मिलेगा जब इसमें से कुछ के जी सामान जो है वो मार्केट में बेचे। मार्केट में बेचेगा तब क्या होगा, जो अर्बन एरिया है, जो लोग खेती नहीं करते हैं, ठीक है, इंडस्ट्रियल लोग, सर्विस वाले लोग, वो लोग भी, वो लोग को मार्केट में सप्लाई बढ़ जाएगा तो वो लोग को कम दाम में ये चावल खरीदना पड़ेगा, जिससे कि कंट्री में जो इन्फ्लेशन है, महंगाई है, वो कम जाएगा, ठीक है। तो ऐसे बेनिफिट पहुंचेगा। तो वो शेयर मान लीजिए यहाँ पे पचास के जी चावल प्रोड्यूस हुआ, अगर मान लीजिए इसमें से पाँच के जी वो किसान खुद कंज्यूम कर गया और बचा हुआ पैंतालीस के जी वो मार्केट में बेच रहा है, तो इस पैंतालीस के जी को क्या बोलते हैं, मार्केटेड सरप्लस या फिर मार्केटेबल सरप्लस, दोनों ही टर्म बोलते हैं, ठीक है। ये टर्म को आप याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद बहुत, इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है आपके बोर्ड एग्जाम में। इसका डेफिनेशन पूछते हैं।
तो वही है the portion of agricultural produce which is sold in the market by the farmers is called marketed surplus. याद कर लेंगे। चलिए, तो ज़्यादा अगर मार्केटेड सरप्लस होगा यानी मार्केट में अगर ज़्यादा फसल बिकेगा तो इससे जो प्राइस है फूड ग्रेन्स का वो कमेगा और इससे कंजम्पशन ईजी हो जाएगा। जो लो इनकम वाले ग्रुप लोग जो है ये लोग ज़्यादा स्पेंड करते हैं खाना पे, तो इनका लाइफ थोड़ा ईजी हो जाएगा, ठीक है। और Green Revolution से ये भी फ़ायदा हुआ कि अब गवर्नमेंट जो थी वो इतना प्रोड्यूस तो कर ही रही थी कि हम लोग का कंजम्पशन चल पाए, साथ ही साथ कुछ एक्स्ट्रा भी प्रोड्यूस हो रहा था हमारे कंट्री में, जिससे कि हम लोग एक स्टॉक भी मेंटेन करके चल रहे थे। अगर मान लीजिए फ्यूचर में कभी फूड शॉर्टेज हो जाए तो वो स्टॉक से हम लोग काम चला पाए, ठीक है। इसको बफर स्टॉक बोलते हैं। तो ऐसा सीन था। ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है, ये लाइन देंगे और बोलेंगे इसको एक्सप्लेन कीजिए, तो आप Green Revolution से पहले वाला सिचुएशन बता दीजिएगा और इसके बाद वाला बिफोर और आफ्टर बता दीजिए, काम हो जाएगा। पहले क्या था, लो ग्रोथ, इंपोर्ट करवाना पड़ता था अमेरिका से, ठीक है, टेक्नोलॉजी नहीं था, इरिगेशन फैसिलिटी नहीं था। ये आने का बाद इसको दो फेज में इंप्लीमेंट किया गया, सेल्फ सफिशिएंट हो गए, स्टॉक मेंटेन होने लगा, हो सकता था हम लोग एक्सपोर्ट भी कर रहे थे, ठीक है, ऐसा कुछ बात लिख दी लिख दीजिएगा। ये आंसर हम वेबसाइट पे डाल दिए। आगे देखिए, अब कुछ हम बात करेंगे रिस्क के ऊपर। ये जो टेक्नोलॉजी Green Revolution के साथ हमने अडॉप्ट किया था, इसमें कई सारा रिस्क इन्वॉल्व था। एक रिस्क ये था, हमें ये डर था कि जो बिग फार्मर है और जो स्मॉल फार्मर है, इन दोनों के बीच में जो डिस्पैरिटी है यानी जो इनइक्वलिटी है वो और बढ़ ना जाए, क्योंकि बड़े फार्मर के पास इरिगेशन फैसिलिटी, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड, ये सब चीज़ वो लोग ईजिली अफोर्ड कर पा रहे थे, लेकिन स्मॉल फार्मर को ये सब चीज़ नहीं जल्दी मिल पा रहा था। तो ये डर था कि कहीं दोनों में इनइक्वलिटी और ज़्यादा ना बढ़ जाए, ये लोग एच वाई बी यूज़ करके और ज़्यादा अमीर ना बन जाए और ये लोग और ज़्यादा गरीब ना बन जाए, ठीक है। एक रिस्क तो ये था, और दूसरा रिस्क ये भी था कि ये जो एच वाई बी क्रॉप्स होते थे ना, इन पे कीड़ा जो है, पेस्ट जो है वो काफ़ी जल्दी अटैक करते थे, ठीक है। और जो स्मॉल फार्मर थे, अगर वो लोग इस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर रहे थे एच वाई बी सीड्स, तो अगर इनके क्रॉप को अगर पेस्ट अटैक कर देता तो ये फार्मर तो एक ही बार में पूरा तबाह हो जाता। तो ये दो रिस्क था इस नए टेक्नोलॉजी का, लेकिन इस रिस्क को गवर्नमेंट ने अवॉइड किया कुछ स्टेप्स लेके। गवर्नमेंट ने सबसे पहला स्टेप ये लिया कि वो लोग स्मॉल फार्मर्स को लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन्स प्रोवाइड करने लगे, ताकि ये स्मॉल फार्मर्स भी एच वाई बी सीड्स खरीद पाए, फर्टिलाइजर्स खरीद पाए, पेस्टिसाइड खरीद पाए, इरिगेशन का अरेंजमेंट कर पाए, है कि नहीं। इसके अलावा जो फर्टिलाइजर्स थे उनको कम रेट में यानी सब्सिडाइज्ड रेट में फार, फार्मर्स को दिया जाने लगा, ठीक है। सब्सिडाइज समझते हैं, मतलब मान लीजिए कि कोई फर्टिलाइज़र का दाम सौ रुपया है तो गवर्नमेंट जो है वो फार्मर को बोलती है कि क्या करो तुम लोग सिर्फ साठ रुपये ही पे करो, बाकी चालीस रुपया गवर्नमेंट अपने जेब से पे कर देगी, ठीक है। तो ये चालीस रुपया बोलते हैं यहाँ पे क्या है, सब्सिडी गवर्नमेंट दे रही है, छूट, ठीक है। तो ये पहला स्टेप गवर्नमेंट ने लिया। इसके अलावा गवर्नमेंट एक दूसरा जो रिस्क था कि ये स्मॉल फार्मर्स के अगर क्रॉप्स को पेस्ट अटैक करती है तो वो स्मॉल फार्मर्स अपना सारा चीज़ खो देंगे। इस रिस्क को काफ़ी हद तक कम कर दिया गया रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा। ये रिसर्च इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट ने ही इस्टेब्लिश किए थे। ये लोग काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट लाए जिससे कि उस फसल पे कीड़ा कम से कम लगे, ठीक है, रिसर्च कर करके। तो इससे क्या हो गया, रिस्क भी काफ़ी हद तक कम गया। तो ये दो स्टेप, दो तीन स्टेप लेके गवर्नमेंट ने स्मॉल फार्मर्स का ये जो रिस्क था वो काफ़ी कम किया, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ सब्सिडीज़ के ऊपर। सब्सिडी क्या होता है अभी आपको समझा ही दिए। अब इसके ऊपर इसके ऊपर डिबेट चल रहा है कि सब्सिडी को कंटिन्यू किया जाए कि नहीं किया जाए, ठीक है। चलिए देखते हैं। हुआ क्या था कि जब हमारा कंट्री इंडिपेंडेंट हुआ तब उस समय ये एग्री किया गया कि चलो अभी तो ज़रूरत है, हम क्या करते हैं फार्मर्स को सब्सिडीज़ प्रोवाइड करते हैं फार्मर्स जनरल टर्म में, और ख़ासकर से स्मॉल फार्मर्स का गवर्नमेंट मेन टारगेट था। मतलब गवर्नमेंट का मेन टारगेट स्मॉल फार्मर्स थे कि इनको कम दाम में जो इनपुट्स है वो प्रोवाइड किया जाए। क्योंकि देखिए उस समय ये जो एच वाई वी टेक्नोलॉजी था, Green Revolution, ये काफ़ी नया था और कोई भी नया टेक्नोलॉजी को काफ़ी रिस्की माना जाता है किसी भी इंसान के द्वारा, फार्मर्स के द्वारा यहाँ पे माना गया, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या चाहती थी कि ये जो फार्मर्स हैं ये नए टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करें, लेकिन ये रिस्की भी हो सकता था, इसलिए गवर्नमेंट ये नए टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करवाने के लिए क्या प्रोवाइड करने लगी, सब्सिडीज़ प्रोवाइड करने लगी, कम दाम में इनपुट्स प्रोवाइड करने लगे ताकि फार्मर्स इनकरेज हो पाए इस नए टेक्नोलॉजी को टेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो जब फार्मर्स ने ये नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर लिया, अब फसल भी अच्छा हो रहा है, Green Revolution आ गया, ठीक है। अब ये कुछ इकोनॉमिस्ट का कहना है कि चूंकि ये टेक्नोलॉजी को काफ़ी प्रॉफिटेबल पाया गया है, एच वाई बी जो सीड्स था उसको काफ़ी अच्छा माना गया और इसको काफ़ी फार्मर्स ने अडॉप्ट कर लिया है, तो अब ये सब्सिडीज़ का रोल ख़त्म कर देना चाहिए। जो गवर्नमेंट छूट दिया करती थी फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड पे, वो छूट अब हटा देना चाहिए। वही रहा, वही लिखा है यहाँ पे कि subsidy should be phased out since their purpose has been served. Subsidy जिस रीज़न से दिया गया था वो रीज़न फुलफिल हो गया, तो अब सब्सिडी देने का कोई मतलब नहीं है, बेकार में गवर्नमेंट का एक्स्ट्रा खर्चा करके फ़ायदा नहीं है। जो पैसा बचेगा वो दूसरे, उसको दूसरे अदर प्रोडक्टिव वर्क में लगा सकती है गवर्नमेंट, ठीक है। ये हो गया पहला पॉइंट जो लोग ये कहते हैं कि सब्सिडी को हटा देना चाहिए, समझे। इसके अलावा दूसरा पॉइंट ये है, ये इकोनॉमिस्ट कहते हैं कि जब गवर्नमेंट फर्टिलाइजर सब्सिडी देती है ना, तो ये फर्टिलाइजर सब्सिडी का ज़्यादातर बेनिफिट जो है ना, ये फर्टिलाइजर इंडस्ट्री उठा के ले जाते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है, इन्होंने एक पैकेट फर्टिलाइजर बनाया जिसका दाम है सौ रुपया, ठीक है।
फार्मर्स को ये कितने का पड़ेगा? मान लीजिए ये साठ रुपये का पड़ेगा, ठीक है? बाकी चालीस रुपया गवर्नमेंट अपने जेब से पे कर रही है है कि नहीं? तो ये फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री जो है, ये इसका फ़ायदा उठा रहा है ज़्यादातर। इसको तो ले दे के सौ रुपये ही मिल रहा है है कि नहीं? भले ही वो सौ रुपये में से साठ रुपया फार्मर्स का है, चालीस रुपया गवर्नमेंट का है, लेकिन सौ रुपया इस फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री को मिल रहा है। तो बोला जा रहा है कि जो गवर्नमेंट जो ये सब्सिडी दे रही है ना, इसका ज़्यादातर बेनिफिट फार्मर को ना मिलकर ये फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री को मिल जा रहा है, क्योंकि इनका काफ़ी ग्रोथ हो रहा है। समझेंगे नहीं? वही बात यहाँ पे लिखा है। ज़्यादातर प्रॉफिट फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री को चला जा रहा है, बल्कि फार्मर्स को नहीं जा रहा है, ठीक है? ये हो गया दूसरा आर्गूमेंट जो लोग ये कहते हैं कि सब्सिडी नहीं होना चाहिए, ठीक है? इस रीज़न से भी सब्सिडी हटाया जाना चाहिए। तीसरा रीज़न ये है कि वो लोग बोलते हैं कि ये जो सब्सिडी गवर्नमेंट दे रही है ना, इसका बेनिफिट जो है मेनली वो फार्मर्स उठा रहे हैं जो प्रॉस्पेरस रीजन से बिलोंग करते हैं। फॉर एग्जांपल पंजाब हो गया, तमिलनाडु हो गया, इन सब जगह के जो फार्मर्स है, जो बड़े रिच फार्मर्स है, वही लोग इस सब्सिडी का ज़्यादा फ़ायदा उठा रहे हैं। स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स उनको ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल रहा है। तो इस रीज़न से भी सब्सिडी को हटाना चाहिए। ये तीसरा इनका पॉइंट है, ठीक है? वो यहाँ पे लिखा है कि it does not benefit the target group. Government जो जिसको टारगेट कर रही थी स्मॉल फार्मर्स को, ठीक है, इनको बेनिफिट नहीं मिल रहा है। और चौथा रीज़न इनके तरफ से ये है कि सब्सिडी हटाना चाहिए। चौथा रीज़न ये है कि ये गवर्नमेंट के फाइनेंस पे काफ़ी बड़ा बर्डन डाल रही है, ठीक है। आपको पता ही है कि एग्रीकल्चर तो काफ़ी अच्छा खासा होता है इंडिया में, तो इसको सब्सिडी देने में गवर्नमेंट का काफ़ी ज़्यादा खर्चा, काफ़ी ज़्यादा पैसा इस सेक्टर में जाता है, तो ये गवर्नमेंट पे काफ़ी बर्डन डाल रही है। ये चौथा रीज़न है कि सब्सिडी को हटा देना चाहिए, समझे कि नहीं? अब सुनते हैं उनका आर्गूमेंट जो कहते हैं कि सब्सिडी रहना चाहिए, सब्सिडी शुड कंटिन्यू, ठीक है। सबसे पहला वो लोग बोलते हैं कि फार्मिंग जो है ना, खेती बाड़ी, ये एक काफ़ी रिस्की बिजनेस है। ये पहला रीज़न है उनका, ठीक है। तो रिस्की बिजनेस है तो गवर्नमेंट को यहाँ पर सपोर्ट करना चाहिए और सब्सिडी प्रोवाइड करना चाहिए। दूसरा रीज़न ये है कि आज के डेट में भी ज़्यादातर फार्मर्स जो है इंडिया में वो काफ़ी गरीब है, ठीक है। और अगर गवर्नमेंट सब्सिडी हटा देगी तो ये फार्मर्स ये इनपुट्स को, जो रिक्वायर्ड इनपुट है, फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड, इरिगेशन, ये सब चीज़ ये लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, इसलिए गवर्नमेंट को सब्सिडी देना चाहिए, हटाना नहीं चाहिए, ठीक है। ये हो गया उनका दूसरा पॉइंट। और तीसरा पॉइंट वो लोग ये बोलते हैं कि अगर आप सब्सिडी हटा देंगे ना तो इससे क्या होगा, जो रिच और पुअर के बीच में जो इनइक्वालिटी है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, और इससे जो हमारा Five Year Plan का जो गोल है इक्विटी, वो गोल वायलेट हो जाएगा, पूरा नहीं हो पाएगा। तो ये तीसरा रीज़न हो गया कि क्यों सब्सिडी कंटिन्यू करना चाहिए। इसके अलावा एक रीज़न वो लोग और भी देते हैं। वो लोग बोलते हैं कि अगर ये सब्सिडी से फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री और बड़े फार्मर्स को ज़्यादा बेनिफिट पहुंच रहा है, जैसा कि इनका आर्गूमेंट था जो लोग बोल रहे थे सब्सिडी हटाना है, उन लोग ये दो रीज़न दिए थे ना कि इसका बेनिफिट ज़्यादा फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री और बड़े फार्मर्स उठा के ले जा रहे हैं।
तो इसलिए सब्सिडी हटाना चाहिए। तो यहाँ के जो इकोनॉमिस्ट है वो बोल रहे हैं कि इसका सॉल्यूशन ये नहीं कि आप सब्सिडी हटा दीजिए, आप स्टेप्स लीजिए जिससे कि ये बेनिफिट ज़्यादातर पुअर फार्मर्स को पहुँचे। ये नहीं कि सब्सिडी पूरा पूरी हटा ही दिया आप, ये कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ, ठीक है। आप सॉल्यूशन निकालिए कि कैसे जो सब्सिडी का बेनिफिट है वो स्मॉल फार्मर्स को मिलेगा, वो वो सोचिए आप, सब्सिडी हटाने के बारे में मत सोचिए। तो ये भी एक पॉइंट वो लोग देते हैं। तो यहाँ पे चार पाँच पॉइंट इसके फेवर में और चार पाँच पॉइंट इसके फेवर में आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, ये अंडरलाइन पीडीएफ आपको मिल जाएगा मेरे वेबसाइट पर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर में भी हम डाल देंगे। चलिए आगे देखते हैं। तो ये सब हो गया डिबेट ओवर सब्सिडी। तो दस बाई लेट नाइनटीन सिक्सटीज़, ठीक है, इस समय नाइनटीन सिक्सटी समझते हैं, मतलब नाइनटीन सिक्सटी से लेके नाइनटीन सिक्सटी नाइन तक, जीरो से नाइन समझ रहे, एस के लिए आता है। तो लेट बोला गया है मतलब इस ईयर के करीब क्या हो गया कि एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी काफ़ी हद तक बढ़ गया और हम लोग सेल्फ सफिशिएंट हो गए फूड ग्रेन में, अब हमें इंपोर्ट नहीं करना पड़ रहा था, ठीक है। और ये काफ़ी बड़ा अचीवमेंट था जिसके ऊपर हमें गर्व होना चाहिए। लेकिन इसका एक नेगेटिव साइड भी है, ठीक है। नेगेटिव साइड ये है कि जो लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थे ना as a source of livelihood, उनका परसेंटेज उतना कमा नहीं। अभी भी सिक्सटी परसेंट लोग, मतलब सौ में से लगभग पैंसठ परसेंट लोग, सिक्सटी फाइव परसेंट लोग ऐसे थे जो अभी भी एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थे, एग्रीकल्चर सेक्टर में एम्प्लॉयड थे, ठीक है, नाइनटीन नाइन्टी तक। तो ये एक थोड़ा नेगेटिव पॉइंट है। हम चाहते क्या है कि एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंस थोड़ा कम हो जाए लोगों का, वो लोग निकल के इंडस्ट्रियल सेक्टर और सर्विस सेक्टर में काम करें, ठीक है, ये अच्छा माना जाता है। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट था यहाँ पे कि ज़्यादातर लोग अभी भी एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थे। फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोला गया था कि ये जो सब्सिडी है ना, ये गवर्नमेंट के ऊपर काफ़ी बोझ डाल रही है। यहाँ पे बॉक्स 2.6 लिखा हुआ था, देख लेते हैं इस बॉक्स में क्या लिखा हुआ है। इसमें प्राइस का इंपॉर्टेंस बताया गया है कि प्राइस कैसे एज अ सिग्नल काम करता है। देखिए गवर्नमेंट जो है, मान लीजिए, ये मान लीजिए यहाँ पे गवर्नमेंट है, ये फार्मर है, फार्मर को फर्टिलाइजर की सौ रुपये पड़ रहा है, ठीक है, सौ रुपये में से फार्मर सिर्फ साठ रुपये दे रहा है और बचा हुआ चालीस रुपये गवर्नमेंट दे रही है, ठीक है। लेकिन फार्मर को कुछ समझ में नहीं आ रहा है, फार्मर सोच रहा है कि अरे मुझे तो फर्टिलाइजर साठ रुपये में ही मिल रहा है, ठीक है। फार्मर के लिए कॉस्ट कितना है, साठ रुपया। तो हो सकता है इस फार्मर को ये साठ रुपये काफ़ी कम लगे और इसको वो काफ़ी वेस्टफुल्ली यूज़ करना स्टार्ट कर दे, ठीक है। लेकिन वही इस फार्मर को अगर साठ रुपये की जगह पर सौ रुपये पे करना होता तो फार्मर सोचता कि नहीं, ये एक स्केर्स रिसोर्स है, ठीक है, इसका स्केर्सिटी है, इसको अच्छे से यूज़ करना है, बर्बाद नहीं करना है, क्योंकि इसमें पैसा लग रहा है, समझ रहे कि नहीं।
जैसे आज के टाइम में अगर आपको एक बोतल पानी फेंकने बोला जाए तो आप पानी ईजिली फेंक देंगे क्योंकि पानी फ्रीली अवेलेबल है लगभग। लेकिन आपको बोले एक बोतल पेट्रोल फेंक के दिखाओ तो आप नहीं फेंकेंगे क्योंकि आपको पता है कि पेट्रोल के लिए आपको पैसा पे करना पड़ रहा है। तो वही आप वही लॉजिक यहाँ पे दिया गया कि अगर फर्टिलाइज़र का दाम वैसा ही पड़े फार्मर को तो फार्मर इसका वैल्यू समझेंगे और इसका वेस्टफुल यूज़ करना बंद करेंगे, ठीक है। कम दाम में मिल जा रहा है, फार्मर बिना सोचे समझे ज़्यादा ज़्यादा फर्टिलाइज़र यूज़ कर रहे हैं और वेस्ट कर रहे हैं रिसोर्सेज का, ठीक है। तो सब्सिडीज जो है वेस्टफुल यूज़ ऑफ रिसोर्स करवाता है, ठीक है। सब्सिडी को इसलिए भी हटाना चाहिए, समझे कि नहीं, ये एक रीज़न देते हैं ये लोग। चलिए ये हमने समझ लिया, आते हैं वापस टेक्स्ट पे। अगला पॉइंट इसमें लिखा है कि 1950 से लेके 1990 तक, वही 40 साल का period, first year first five year plan से लेके Seventh Five Year Plan तक, जो एग्रीकल्चर सेक्टर का जीडीपी में कंट्रीब्यूशन जो है ना वो काफ़ी हद तक डिक्रीज हो गया, ठीक है। लेकिन जो पॉपुलेशन डिपेंडेंट थे वो अभी भी बहुत ज़्यादा था। देखिए आप ही हमको बताए थे एक टर्म जिसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन, याद है कि भूल गए? ये टर्म क्या बोलता है कि कि कंट्री का जो जीडीपी है उसमें ये तीनों सेक्टर एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विस, इसका कितना कितना कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। इसी को तो स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन बोलते हैं। तो बोला जा रहा है कि जो जीडीपी में जो एग्रीकल्चर सेक्टर का कंट्रीब्यूशन है ना वो काफ़ी कम गया है। मतलब अब अगर कंट्री में अगर इनकम सौ रुपया है तो एग्रीकल्चर सेक्टर जो पहले मान लीजिए पचास रुपया कमा के दे रहा था, अब यही एग्रीकल्चर सेक्टर इस सौ रुपये में एग्रीकल्चर का कंट्रीब्यूशन मान लीजिए अब तीस रुपया है। तो एग्रीकल्चर सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में वो कम गया है। अब ज़्यादातर इनकम हो सकता है इंडस्ट्रियल सेक्टर या फिर सर्विस सेक्टर से आ रहा हो। पहले इंडस्ट्रियल सेक्टर सर्विस सेक्टर उतना कंट्रीब्यूट नहीं करते थे, ठीक है। तो इसीलिए बोला जाता है कि एग्रीकल्चर सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन है वो डिक्रीज हो गया, ये काफ़ी अच्छा चीज़ माना जाता है, पॉजिटिव माना जाता है, समझे कि नहीं, वही बात यहाँ पे लिखा है। लेकिन जो पॉपुलेशन का जो डिपेंडेंस है एग्रीकल्चर पे वो उतना डिक्लाइन नहीं हुआ। अभी भी सॉरी 1990 तक भी 64.9 परसेंट पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है, लगभग 65 परसेंट, ठीक है। तो ऐसा क्यों हुआ, क्यों लोग एग्रीकल्चर से निकल नहीं पा रहे? तो इसका रीज़न ये है कि जो बाकी दो सेक्टर है ना, इंडस्ट्रियल सेक्टर और सर्विस सेक्टर, ये लोग जो पीपल है उसको अब्जॉर्ब नहीं कर पा रहे। यहाँ पे उतना एम्प्लॉयमेंट जनरेट ही नहीं हो रहा है कि लोग एग्रीकल्चर से निकल के यहाँ पे काम करें, ठीक है। तो ये एक रीज़न है। इसके अलावा लोगों में स्किल्स भी नहीं होगा। वो लोग जो एग्रीकल्चर सेक्टर में काम कर रहे हैं ज़्यादातर लोग ऐसे होंगे जो पढ़े लिखे नहीं होंगे, उसके अंदर कोई स्किल नहीं होगा, तो ये लोग इंडस्ट्रियल और सर्विस सेक्टर में एंटर नहीं कर पा रहे, समझे कि नहीं। मजबूरी में उन्हें एग्रीकल्चर पे ही काम करना पड़ रहा है।
चलिए, तो इतना बात आप याद रखेंगे एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में, इससे बाहर तो कुछ नहीं आएगा। अब है दूसरा सेक्टर जो कि है इंडस्ट्री और तीसरा है ट्रेड। पहले इंडस्ट्री को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखते हैं कि ये 40 साल का पीरियड में 1950 से लेकर 1990 तक में ये कितना हो गया, 40 साल। 40 साल को हम लोग फोर डिकेड भी बोलते हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है, चार दशक। तो इस 40 साल में इंडस्ट्री कैसा परफॉर्म की नहीं की वो देखते हैं। देखिए, सबसे पहले ये समझते हैं कि इंडस्ट्री का डेवलप होना क्यों इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, इंडस्ट्रियल सेक्टर एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करता है और ये एम्प्लॉयमेंट काफ़ी स्टेबल माना जाता है कंपेयर टू एग्रीकल्चर सेक्टर, ठीक है। दूसरा, इंडस्ट्री का ये एडवांटेज है कि ये मॉडर्नाइजेशन को प्रमोट करता है और इंडस्ट्री सेक्टर अगर ग्रो होता है तो ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी आता है किसी भी कंट्री में, ठीक है। तो ये तीन बेनिफिट यहाँ पे इंडस्ट्री का बताया हुआ है, इसलिए इंडस्ट्रियल सेक्टर को डेवलप करना इंपॉर्टेंट है, समझ रहे। फिर आगे देखिए, जब हमारा कंट्री इंडिपेंडेंट हुआ था तब आपको पता ही है बहुत ही कम इंडस्ट्रीज़ थे हमारे कंट्री में। मेनली दो टाइप के इंडस्ट्रीज़ पाए जाते थे, एक हो गया कॉटन इंडस्ट्रीज़ और एक हो गया जूट इंडस्ट्री, ठीक है। यही दो टाइप के इंडस्ट्री पाए जाते थे। मतलब क्या था, अलग अलग टाइप के इंडस्ट्री नहीं मिलते थे, जिसको बोलते हैं डाइवर्सिफिकेशन। ये टर्म को याद रखिएगा, अभी डिस्कस होगा। डाइवर्सिफिकेशन मतलब अलग अलग टाइप के इंडस्ट्रीज नहीं थे, सिर्फ यही दो टाइप के इंडस्ट्रीज थे, ठीक है। आगे देखिए, एक यहाँ पे टर्म हाईलाइट किए हैं, इसको थोड़ी देर में समझेंगे। वो यहाँ पे लिखा है, देखिए दो ही टाइप के इंडस्ट्रीज थे, कॉटन और जूट, और सिर्फ दो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज थे। इतना ही कम इंडस्ट्री था इंडिपेंडेंस का टाइम में, ठीक है। तो हमें इंडस्ट्रियल बेस को एक्सपेंड करना था, ये काफ़ी ज़रूरी था। तो देखते हैं गवर्नमेंट कैसे एक्सपेंड करती है। उससे भी पहले गवर्नमेंट के सामने ये सवाल था कि ये इंडस्ट्रियल सेक्टर में, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में कौन ज़्यादा रोल प्ले करेगा, पब्लिक सेक्टर कि प्राइवेट सेक्टर, किसको क्या रोल मिलेगा वो देखना था, ठीक है। तो देखिए, जब हमारा कंट्री इंडिपेंडेंट हुआ तो हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे उनके पास दो लिमिटेशन था, मतलब दो कमी था। सबसे पहला, उनके पास कैपिटल, ना ही पैसा था ना ही मशीन्स था, ठीक है। इतना पैसा और मशीन नहीं था कि वो लोग इंडस्ट्रीज स्टार्ट कर पाए और Indian economy को डेवलप कर पाए, ठीक है। ये पहला लिमिटेशन। दूसरा लिमिटेशन ये था इंडस्ट्रीज इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियलिस्ट के पास ये था कि मार्केट भी उतना बड़ा नहीं था। इंडियन मार्केट में इस इंडस्ट्रियलिस्ट को समझ नहीं आ रहा था कि ये जो सामान अगर बना भी देंगे तो ये मार्केट में कैसे बिकेगा नहीं बिकेगा, मार्केट उतना बड़ा था ही नहीं, ठीक है। तो वो यहाँ पे लिखा है कि market nor was the market big enough to encourage industrialist to undertake major project. कोई भी इंडस्ट्रियलिस्ट बड़ा इंडस्ट्री इस्टेब्लिश नहीं करना चाह रहा था क्योंकि उनको पता नहीं था कि मार्केट कैसे रिएक्ट करेगा नहीं करेगा, ठीक है।
तो ये दो रीजन का वजह से गवर्नमेंट को क्या करना पड़ा, एक एक्सटेंसिव रोल प्ले करना पड़ा इंडस्ट्रियल सेक्टर में। मतलब ये जो इंडस्ट्रीज इस्टेब्लिश करने का जो दारोमदार है वो गवर्नमेंट अपने सिर पे ली, ठीक है। और हमें ये भी पता है कि Indian economy जो है वो सोशलिस्ट लाइन पे चल रहा है with dominating government sector, public sector, ठीक है। स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था। तो गवर्नमेंट क्या की, government controlling the commanding heights of the economy. Economy में जो भी इंपॉर्टेंट मैटर्स है वो सबको गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी, ठीक है। तो इसी को देखते हुए जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वहाँ पे डोमिनेटिंग रोल गवर्नमेंट प्ले करने लग गई, ठीक है। तो जो इंडिया का सेकेंड Five Year Plan था, उस सेकेंड Five Year Plan में यही ऊपर के सारे चीज़ को देखते हुए गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी निकाला जिसको बोलते हैं इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन 1956। आपको पता है थोड़ी देर पहले कि एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन 1948 भी था। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे सबसे पहले कौन आया था, तो 1948 वाला टिक करना है आपको, ठीक है। फिलहाल आप इतना याद रखिए कि सेकेंड Five Year Plan में इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन 1956 आया। इस इस रिजोल्यूशन में क्या किया गया तो देखिए, इसके तहत कंट्री के अंदर जितने भी इंडस्ट्रीज थे ना, उनको तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया। पहला कैटेगरी में ऐसे इंडस्ट्रीज थे जो गवर्नमेंट ओन करके रखी हुई थी। दूसरे कैटेगरी में ऐसे इंडस्ट्रीज थे जिसमें गवर्नमेंट और पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर, ठीक है, ये दोनों मिलके उस इंडस्ट्रीज को चला रहे थे, ठीक है। और इसमें भी जो गवर्नमेंट थी उनका सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी था फॉर स्टार्टिंग न्यू यूनिट्स। देखिए, ये मान लीजिए कोई एक सेकंड कैटेगरी का इंडस्ट्री है, अगर इसको मान लीजिए कोई नया यूनिट स्टार्ट करना है, इसमें हमें पता है पब्लिक गवर्नमेंट का भी रोल है, प्राइवेट का भी रोल है, लेकिन अगर कोई नया यूनिट स्टार्ट करना है तो ये डिसीजन कौन लेगा, पब्लिक यानी गवर्नमेंट ही लेगी, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है, government taking the sole responsibility for starting new units, ठीक है। और तीसरा कैटेगरी में ऐसे इंडस्ट्रीज थे जो बचे कुचे थे, जिसको प्राइवेट सेक्टर को दे दिया गया कि तुम लोग ये इंडस्ट्रीज को डेवलप करो, ठीक है। अब देखिए, तो आप तो ये सुनकर खुश खुश हो गए होंगे कि चलो तीसरा कैटेगरी ऐसा कैटेगरी है जिसमें प्राइवेट सेक्टर फ्रीली काम कर सकता है। लेकिन उस समय ये चीज़ उतना भी आसान नहीं था। उस समय इस तीसरे कैटेगरी को भी काफ़ी कंट्रोल में रखा गया था गवर्नमेंट के द्वारा। एक सिस्टम था जिसको बोलते हैं सिस्टम ऑफ लाइसेंस। इस लाइसेंसिंग सिस्टम से इस तीसरे कैटेगरी को भी गवर्नमेंट अपने कंट्रोल में रखी हुई थी। कैसे देखिए, सबसे पहला कि no new industry was allowed unless a licence was obtained from the government. नया इंडस्ट्री अगर स्टार्ट करना है तो जब तक गवर्नमेंट से लाइसेंस नहीं मिलेगा तब तक कोई नया इंडस्ट्री स्टार्ट नहीं हो सकता है। तो गवर्नमेंट एक तरीका तो ये हो गया, इससे कंट्रोल कर रही थी, ठीक है। अब गवर्नमेंट इसमें इतना भी ख़राब नहीं है, गवर्नमेंट चाहती थी कि जो बैकवर्ड रीजन है ना कंट्री के, वहाँ पे इंडस्ट्री का प्रमोशन हो। सब प्राइवेट प्लेयर का मेन मोटिव क्या होता है? उनका मेन मोटिव होता है प्रॉफिट कमाना, ठीक है। तो ये प्राइवेट प्लेयर वहीं पे इंडस्ट्री बैठाएंगे जहाँ पे मार्केट है, जहाँ पे बड़ा बड़ा टाउन है, जिससे कि उनका सामान जल्दी से बिक जाएगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या करती थी, इनको यहाँ पे इंडस्ट्री बनाने के लिए लाइसेंस ही नहीं दे, देना ही देती थी, ठीक है। गवर्नमेंट चाहती थी कि ये जो प्राइवेट सेक्टर है ना, ये अपना इंडस्ट्रीज़ वो बैकवर्ड रीजन में, वो रूरल एरिया बैकवर्ड एरिया में इस्टेब्लिश करे, यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ डेवलप हो, ताकि ये जो रीजन है ये भी थोड़ा डेवलप हो। यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ बनेगा तो लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, या ट्रांसपोर्ट डेवलप होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा, ओवरऑल एरिया का डेवलपमेंट हो जाएगा। तो ये गवर्नमेंट का मेन एम था, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ था promoting industry in backward regions, ठीक है। अगर कोई इंडस्ट्री चाहती थी कि उसको इकोनॉमिकली बैकवर्ड एरिया में इंडस्ट्री इस्टेब्लिश करना है तो उसके लिए लाइसेंस ऑब्टेन करना काफ़ी ईजी था, ठीक है। गवर्नमेंट ईजिली लाइसेंस दे देती थी। इसके अलावा अगर कोई इंडस्ट्री ये बैकवर्ड रीजन में इस्टेब्लिश करता है तो उसको काफ़ी अच्छा टैक्स बेनिफिट भी मिलता था कि वो जो प्रोडक्ट बनाएंगे उस पर गवर्नमेंट काफ़ी कम टैक्स लेगी या फिर नहीं लेगी, ठीक है। इसके अलावा वैसे इंडस्ट्रीज़ को इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोवाइड किया जाएगा एट अ लोअर टैरिफ, काफ़ी कम रेट में इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये सब कुछ बेनिफिट्स है जो गवर्नमेंट इंडस्ट्रीज़ को देती थी ताकि वो अपना जो यूनिट है वो बैकवर्ड एरिया में इस्टेब्लिश करे और जो रीजनल इक्वालिटी है वो मेंटेन हो पाए कंट्री में। समझ रहे हैं कि नहीं? चलिए फिर आगे देखिए, अगर कोई ऐसा इंडस्ट्री है तीसरे कैटेगरी वाला, ठीक है, जिसमें सिर्फ प्राइवेट सेक्टर रोल प्ले कर रहे हैं, वो मान लीजिए एक जगह पे इस्टेब्लिश हो गया, ठीक है। अब मान लीजिए वो इंडस्ट्री चाहता है कि वो अपना आउटपुट को बढ़ाए। पहले मान लीजिए ये सौ बाइसाइकिल बनाता था, अब वो चाहता है कि अब वो दो सौ बाइसाइकिल बनाए, आउटपुट एक्सपेंड करना चाहता है। तो उस केस में भी उस इंडस्ट्री को क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट से एक लाइसेंस लेना पड़ेगा। गवर्नमेंट परमिशन देगी तो ही वो आउटपुट बढ़ा सकता है। तो ये एक तरीका था। या फिर मान लीजिए ये इंडस्ट्री चाहे कि वो अपना प्रोडक्ट को डाइवर्सिफाई करे, डाइवर्सिफाइंग प्रोडक्शन, इसका मीनिंग होता है producing a new variety of goods. Cycle के साथ साथ अब मान लीजिए वो बच्चा वाला साइकिल या फिर टायर हो गया, जो भी अलग अलग टाइप का प्रोडक्ट वो चाहता है बनाए उस इंडस्ट्री में, तो इसके लिए भी वो क्या करना पड़ेगा, उसको गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ेगा। समझे कि नहीं? तो ये करने का पीछे गवर्नमेंट का उद्देश्य ये था कि इकोनॉमी में यानी कंट्री में सिर्फ उतना ही सामान प्रोड्यूस हो जितना की ज़रूरत है, ज़रूरत से ज़्यादा प्रोड्यूस ना हो, ठीक है। तो गवर्नमेंट जो फील करती थी कि ये सामान का कमी आ गया कंट्री में, ये सामान प्रोड्यूस होना चाहिए, तो वैसे सामान को प्रोड्यूस करने के लिए गवर्नमेंट लाइसेंस दे देती थी, बाकी में नहीं देती थी, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया कुछ कुछ बात। इसके अलावा अब आते हैं अगला स्मॉल टॉपिक पे, जो कि है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री।
1955 में एक कमेटी बैठा था जिसको बोलते हैं village and small scale industry committee. इसको कार्वे कमेटी भी बोलते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से रिलेटेड कौन सा कमेटी है, चार पांच चार कमेटी का नाम देंगे तो आपको कार्वे कमेटी टिक करना है, ठीक है। ये कमेटी बैठा और इन्होंने ये बात नोट किया कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को यूज़ करके हम रूरल डेवलपमेंट कर सकते हैं। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्री होता क्या है, तो इसको हम डिफाइन करते हैं on the basis of maximum investment allowed. किसी भी इंडस्ट्री में अगर मैक्सिमम एक करोड़ रुपया अलाउ हो, एक करोड़ रुपया ही पूंजी लगा के अगर वो इंडस्ट्री स्टार्ट हो रहा है, उसमें एक करोड़ का ही इन्वेस्टमेंट है, उससे ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो ऐसे इंडस्ट्री को क्या बोलते हैं, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। अगर मान लीजिए ये पचास लाख किसी इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट अलाउड है, ठीक है, पचास लाख का ये इंडस्ट्री है, तो ये इंडस्ट्री क्या स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कहलाएगा? तो हाँ कहलाएगा। क्यों? क्योंकि ये एक करोड़ से कम है पचास लाख, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है कि एट प्रेजेंट मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट ऐसे इंडस्ट्रीज़ में एक करोड़ रुपए अलाउ है, ठीक है। किसी भी इंडस्ट्री में अगर एक करोड़ से कम का इन्वेस्टमेंट है तो वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कहलाएगा। स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का बेनिफिट क्या है? सबसे पहला बेनिफिट ये है कि ये इंडस्ट्री काफ़ी लेबर इंटेंसिव होती है, यहाँ पे मशीन्स कम यूज़ किया जाता है, जिससे क्या होता है, ज़्यादातर एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है, ठीक है। अब बात है कि ये जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है ना, ये बड़े इंडस्ट्रीज से कम्पीट नहीं कर पाएंगी, क्योंकि बड़े इंडस्ट्रीज में मशीन का यूज़ होगा और ये लोग ऐसे प्रोडक्ट बना देंगे जो क्वालिटी भी अच्छा होगा, प्राइस भी कम होगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का सामान इनसे कम्पीट ही नहीं कर पाएगा। तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप्स लिया। सबसे पहला, जो प्रोडक्ट है ना, वो प्रोडक्ट को रिजर्व कर दिया गया कि ये ऐसे प्रोडक्ट सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री ही बनाएंगे। कुछ ऐसे प्रोडक्ट थे जिनको ये फिक्स कर दिया गया कि ये प्रोडक्ट जो बड़े इंडस्ट्रीज है वो बनाएंगे ही नहीं, ये प्रोडक्ट सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री बनाएंगे। तो इससे इनको कंपटीशन में राहत मिला, ये पहला तरीका। और दूसरा तरीका ये था कि ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को काफ़ी ज़्यादा कंसेशन भी दिया गया। कंसेशन टैक्स के रूप में लो एक्साइज ड्यूटी, टैक्स काफ़ी कम देना पड़ा, प्लस इनको बैंक लोन मिलता था काफ़ी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट में। अगर किसी को स्मॉल स्केल इंडस्ट्री स्टार्ट करना है तो वो बैंक से लोन ले सकता है और काफ़ी कम रेट में उसको, इंटरेस्ट रेट में उसको लोन मिल जाएगा। तो ये सब कुछ तरीका था जो गवर्नमेंट अपनाई स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को स्टेप डेवलप करने के लिए बैकवर्ड एरियाज़ में, रूरल एरियाज़ में, ठीक है। बेनिफिट हमने देख ही लिया। चलिए, तो ये हो गया इंडस्ट्री, हमने पूरा समझ लिया। अब बात करते हैं, अभी हम समझ रहे हैं कि गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप्स लिया इंडस्ट्री को डेवलप करने के लिए इस 40 साल के पीरियड में, 1950 से लेके 1990 तक।
गवर्नमेंट ने क्या क्या स्टेप्स उठाए, अब ये इंडस्ट्री कैसा परफॉर्म किया, क्या ग्रोथ हुआ, ग्रोथ हुआ भी कि इंडस्ट्री डूबा इस चालीस साल में, वो अभी थोड़ी देर में देखने वाले इस टॉपिक में देखेंगे हम लोग, ठीक है। इफेक्ट, उससे पहले हम थोड़ा ट्रेड के बारे में जान लेते हैं। ट्रेड को लेके गवर्नमेंट का पॉलिसी कैसा था। ट्रेड मतलब इंडिया का व्यापार जो है दूसरे कंट्रीज़ के साथ वो कैसा था, हम लोग बाहर सामान बेचते थे कि नहीं बेचते थे, दूसरे कंट्री से सामान खरीदते थे कि नहीं खरीदते थे, वो देखना है हमें, ठीक है। तो यहाँ पे हेडिंग में ही लिख दिया गया है कि हम लोग इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन फॉलो करते थे। अब ये कौन सा भारी भरकम टर्म है, देखिए ईजी है बहुत। पहला जो सेवन प्लान था ना, वही चालीस साल का पीरियड में हम लोग एक inward looking trade strategy follow किए। टेक्निकली इसको हम लोग इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन बोलते हैं। इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन का मीनिंग होता है रिप्लेसिंग और सब्स्टिट्यूटिंग इंपोर्ट्स विथ डोमेस्टिक प्रोडक्शन। मान लीजिए ये हमारा कंट्री है इंडिया, इसको कोई सामान पहले बाहर से इंपोर्ट करवाना पड़ता था, तो गवर्नमेंट देखी कि ये सामान इंपोर्ट करा रहे हैं हम लोग, चलो ऐसा इंडस्ट्री कंट्री में ही बना देते हैं और हम लोग ये सामान अब कंट्री में ही डेवलप करेंगे, प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। तो इसी पॉलि ताकि अब हमें फ्यूचर में इस कंट्री से इंपोर्ट ना करवाना पड़े, इसी को बोलते हैं इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन। इंपोर्ट को आप सब्स्टिट्यूट कर दे रहे हैं, मतलब हटाते रहे हैं विथ डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड गुड्स से, समझ रहे? तो वही बात यहाँ पे लिखा है। तो इसका डेफिनेशन आप याद कर लीजिएगा। एग्जाम्पल देके यहाँ पे समझाया गया है कि फॉरेन कंट्री से व्हीकल्स ना मंगा के हम क्या करेंगे, इंडस्ट्रीज़ को इनकरेज करेंगे कि वो इंडिया में ही व्हीकल्स प्रोड्यूस करे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना होगा, गवर्नमेंट को डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ को प्रोटेक्ट करना होगा। क्योंकि देखिए जब इंडिया आज़ाद हुआ था हमारे पास तो इंडस्ट्रियल बेस है ही नहीं, ठीक है। कोई इंडस्ट्री बनेगा, नया नया बनेगा, वो पहले टेढ़ा मेढ़ा प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, ज़्यादा कॉस्ट पर प्रोड्यूस करेगा, तब जाके वो धीरे धीरे अपना एफिशिएंसी बढ़ाएगा, प्रोडक्ट क्वालिटी भी बढ़ाएगा, है कि नहीं। स्टार्टिंग में ही आप बोलेंगे कि इसको इंटरनेशनल प्रोडक्ट से कम्पीट करो तो ये सकेगा नहीं सकेगा, है कि नहीं। तो ये जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री थे हमारे कंट्री के इंडस्ट्रीज, इनको प्रोटेक्ट करना था गवर्नमेंट को, है कि नहीं, फॉरेन कंपटीशन से। तो गवर्नमेंट क्या करती थी, बाहर से कोई भी सामान अंदर आने नहीं देती थी। तो बाहर से सामान आने आने बाहर से कोई सामान इंडिया में आने से रोकने का दो तरीका है, एक है टैरिफ और एक है कोटा। ये टैरिफ क्या होता है, तो tariff are a tax on imported goods, they make imported goods more expensive and discourage their use. Government क्या करती थी, अगर बाहर से कोई कार मान लीजिए इंडिया में आ रहा है, इंपोर्ट हो रहा है, तो गवर्नमेंट उस पर टैरिफ लगा देती थी। टैरिफ मतलब टैक्स लगा देती थी।
ये मान लीजिए सौ रुपये का कार आ रहा था, या फिर सौ रुपये मान लीजिए फ़िलहाल अभी के लिए, और गवर्नमेंट इस पर मान लीजिए तीस परसेंट का टैरिफ लगा दी। अब इसका दाम कितना हो गया, सौ का तीस परसेंट तो तीस, तो सौ प्लस तीस एक सौ तीस रुपये आ गया। यहाँ पे जो कंज्यूमर है उनको ये कार अगर ख़रीदना है तो एक सौ तीस रुपये देना पड़ेगा। तो ये कार एक्सपेंसिव हो गया, ठीक है, और लोग इसको अब खरीदेंगे नहीं। तो इस तरीके से जो बाहर का सामान है इंडिया में कम बिकेगा, है कि नहीं। एक और तरीका होता है कोटा। कोटा क्या होता है? कोटा में हम लोग क्वांटिटी को स्पेसिफाई कर देते हैं कि आप इतना ही क्वांटिटी इंपोर्ट कर सकते हैं। मान लीजिए कोई यहाँ पे बिजनेसमैन है, वो दुकान खोला और बोला कि हम यहाँ पे कार बेचेंगे। वो बाहर से मान लीजिए ये कार मंगा रहा है और ऐसा दस कार मंगा लिया। अब ये सोच रहा है ये कार तो यहाँ पे बहुत बिक रहा है, चलो और पचास मंगा लेते हैं ये कार। तो ऐसा ये नहीं कर सकता है। मान लीजिए गवर्नमेंट यहाँ पे कोटा फिक्स कर दे कि आप सिर्फ मैक्सिमम बीस कार ही मंगा सकते हैं, तो ये पहले दस मंगा लिया और दस मंगाएगा बस, और नहीं मंगा सकता है। तो ये कोटा के तरह, कोटा को यूज़ करके भी गवर्नमेंट जो है वो आ, जो बाहर से जो इंपोर्ट आ रहा है उसको रिड्यूस करती है। समझे कि नहीं? ये रहा टैरिफ और कोटा इंपोर्ट्स को रेस्ट्रिक्ट करते हैं और इस तरीके से हमारे डोमेस्टिक फर्म जो है वो लोग प्रोड्यूस बना, जो प्रोडक्ट बनाते हैं वो कंज्यूमर को मिलता है। कंज्यूमर को क्या है, जो मिलेगा वही खरीदेगा, इंडिया में बने चाहे बाहर से बने वो, ठीक है। तो डोमेस्टिक फर्म्स यहाँ पे प्रोटेक्ट हो जा रहे हैं फ्रॉम फॉरेन कंपटीशन, ठीक है। अब गवर्नमेंट का रीज़न क्या था, गवर्नमेंट क्यों ऐसा काम कर रही थी? तो इसके पीछे उन्होंने कई रीजंस दिए। सबसे पहला उन्होंने बताया कि डेवलपिंग कंट्रीज़ के जो इंडस्ट्रीज़ होते हैं वो इस पोजीशन में नहीं होते हैं कि वो डेवलप्ड इकोनॉमी के जो प्रोडक्ट है उनसे कम्पीट कर पाए, है कि नहीं। अब अमेरिका से बना हुआ कार अगर उस समय इंडिया में आता तो इंडिया का इंडस्ट्री क्या ख़राब हो पाता? नहीं, सारा लोग अमेरिका का कार ही खरीदते हैं इंडिया में, है कि नहीं। तो वो लोग कम्पीट नहीं कर पाते, तो इसीलिए इनको प्रोटेक्शन देना ज़रूरी है। ये हो गया पहला रीज़न। दूसरा रीज़न गवर्नमेंट का ये था कि ये चीज़ अज्यूम कर लिया गया कि धीरे धीरे ये जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ है ना, ये लोग कम्पीट करना सीख जाएंगे इन कोर्स ऑफ टाइम, ठीक है। तो इस रीज़न से भी शुरुआत में इनिशियली इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया गया, ठीक है। और इसके अलावा जो तीसरा रीज़न ये लोग देते हैं कि जो प्लानर्स थे, यानी जो गवर्नमेंट के लोग थे, उन्होंने, उनके मन में ये डर था कि अगर हम ज़्यादा चीज़ इंपोर्ट करवाने लगे तो हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है ना, वो यही सब लग्जरी गुड्स में खर्चा हो जाएगा, तो इसलिए रेस्ट्रिक्शंस लगाना ज़रूरी है। अब ये क्या है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व? देखिए, कोई भी कंट्री ना, फॉर एग्जांपल मान लीजिए इंडिया है, अभी हम लोग हम लोग क्या करते हैं, दूसरे कंट्री के जो करेंसी है, जो पैसे हैं, उसको हम लोग अपने पास रखते हैं, उसी को बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। इसको हम मैक्रो इकोनॉमिक्स में भी पढ़ाएंगे, ठीक है। तो अमेरिका का करेंसी क्या हो गया, डॉलर हो गया, यूरो, यूरोप का यूरो हो गया, ठीक है।
ऐसे करके गोल्ड हो गया, फिर फ्रांस का करेंसी, जापान का करेंसी, ठीक है, चाइना का करेंसी, सब हम लोग अपने पास रखते हैं। हर कंट्री अपने पास ये रिजर्व मेंटेन करता है। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग मान लीजिए आगे चल के अमेरिका से कोई सामान खरीदते हैं तो हमको अमेरिका में, अमेरिका को कैसे पे करना है, तो हम लोग डॉलर में पे करेंगे या फिर गोल्ड में पे करेंगे, जैसे अमेरिका बोलेगा वैसे हमको पे करना होगा। उसी तरीके से मान लीजिए हम चाइना से कुछ खरीदते हैं अगर, तो क्या तो हमें चाइनीज़ करेंसी में पे करना होगा, नहीं तो हमें क्या करना होगा, डॉलर में पे करना होगा। डॉलर एक ऐसा करेंसी है जो सारा कंट्री एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम चाइना को बोलेंगे रुपया में ले लो तो चाइना नहीं लेगा, ठीक है। तो इसलिए सब कंट्री अपने पास ये फॉरेन एक्सचेंज है रिजर्व ये मेंटेन करते हैं। ये जितना ज़्यादा रहेगा उतना कंट्री सेफ माना जाता है। तो हमारे जो प्लानर्स थे वो लोग के मन में ये डर था कि अगर हम बाहर से सिर्फ कार मंगवाने लगे, ठीक है, तो हमारा जो ये तो हम इंपोर्ट करवा रहे हैं ना, तो इनको हमें कैसे पे करना होगा, इन कंपनीज़ को इस रुपीज़ में पे करना होगा, है कि नहीं। गवर्नमेंट नहीं पे करेगी, मान लीजिए आप ही है जो बाहर से कार मंगवा रहे हैं, ठीक है, तो आप इनको कैसे पे करेंगे, उनके करेंसी में पे करेंगे, ठीक है। आप यहाँ पे अपना इंडियन रूपी को चेंज करवा लेंगे फॉर एग्जांपल डॉलर में, फिर डॉलर में इनको पे करेंगे, है कि नहीं। तो अगर हम कार में ही ये फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो कि काफ़ी रेयर स्केर्स होता है, ठीक है, उतना ईजिली अवेलेबल तो नहीं होगा, तो अगर हम इन लग्जरी आइटम्स में ही ये सब खर्च कर देंगे तो नेसेसरी गुड्स का कमी आ जाएगा, ठीक है। तो इस रीज़न से भी इंपोर्ट को रेस्ट्रिक्ट किया गया, वही बात यहाँ पे लिखा है। जो फॉरेन एक्सचेंज है वो इन लग्जरी गुड्स के इंपोर्ट में ही स्पेंड हो जाएगा अगर रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाया गया तो, इस वजह से भी टैरिफ और कोटा लेके आया गया, समझे। तो ये सब कुछ पॉलिसी इंडस्ट्रियल सेक्टर और ट्रेड इसमें अपनाया गया, ठीक है। अब देखते हैं इसका इम्पैक्ट इफेक्ट क्या हुआ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में। तो यहाँ पे आपका मन खुश हो जाएगा ये बात जान के कि इंडस्ट्रियल सेक्टर काफ़ी अच्छा रिजल्ट दी यहाँ पे, ठीक है। जीडीपी में जो इंडस्ट्रीज़ का कंट्रीब्यूशन है वो तेरह परसेंट से बढ़ के कितना हो गया, चौबीस पॉइंट छः परसेंट हो गया उन्नीस सौ नब्बे में। उन्नीस सौ पचास में तेरह परसेंट था सिर्फ, मतलब अगर कंट्री का इनकम अगर सौ रुपया है, कंट्री का इनकम जीडीपी अगर सौ रुपया मान लीजिए, तो उसमें इंडस्ट्रीज़ कितना कमा के दे रही है, सिर्फ तेरह रुपया कमा के दे रही थी उन्नीस सौ पचास में। लेकिन यही नंबर उन्नीस सौ नब्बे तक आते आते बढ़ गया। अब वो इंडस्ट्रियल सेक्टर कितना कमा के दे रही है, लगभग चौबीस पॉइंट छः परसेंट, इतना ही था ना, हाँ। तो ये हो गया। तो ये डेटा आप याद रखेंगे, ठीक है, चौबीस पॉइंट छः परसेंट इंडस्ट्री का कंट्रीब्यूशन था इस ईयर में, समझे। इसके अलावा एक और डेटा आपको याद रखना है, जो इंडस्ट्रियल सेक्टर का जो एनुअल ग्रोथ रेट था वो सिक्स परसेंट था, जो कि बहुत इंप्रेसिव है, बहुत ही कमेंडेबल, तारीफ के काबिल है, ठीक है। सिक्स परसेंट से इंडस्ट्री ग्रो की, मतलब इंडस्ट्री अगर मान लीजिए इस साल एक सौ रुपये का सामान बना रही है तो अगले साल ये इंडस्ट्री एक सौ छः रुपये का सामान बना रही है, हर साल छः परसेंट से ग्रो कर रही थी, तो ये काफ़ी अच्छा ग्रोथ रेट माना जाता है। तो ये दूसरा इम्पैक्ट हुआ, ठीक है।
इसके अलावा जो हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर था वो काफ़ी डाइवर्सिफाई हो गया 1990 तक। स्टार्टिंग में हम लोग सिर्फ कॉटन और जूट इंडस्ट्रीज तक ही लिमिटेड थे, एक आध आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री थे, ठीक है। लेकिन 1990 तक हम काफ़ी डाइवर्स हो गए, अलग अलग टाइप के इंडस्ट्री हमारे कंट्री में इस्टेब्लिश हो गए थे, ठीक है। फिर जो हमारे गवर्नमेंट ने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को प्रमोशन प्रोवाइड किया था, इससे वो लोग जिनके पास कैपिटल नहीं था, मशीन्स नहीं थे, पैसे नहीं थे इंडस्ट्रीज स्टार्ट करने के, उनको भी अपॉर्चुनिटी मिला, ठीक है। और इसके अलावा जो हम फॉरेन कंपटीशन से प्रोटेक्ट किए हमारे इंडस्ट्रीज़ को, तो वैसे उसके कारण इन जो इंडिजिनस इंडस्ट्री मतलब जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उनका भी डेवलपमेंट हुआ, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, ऑटोमोबाइल सेक्टर हो गया, ये सब का भी डेवलप किए, ठीक है। तो ये तो हो गया कुछ पॉजिटिव इफेक्ट। अब बात करते हैं कुछ ऐसे इकोनॉमिस्ट भी है जो ये आर्ग्यू करते हैं, वो काफ़ी क्रिटिकल है about the performance of public sector enterprises. वो बोलते हैं कि नहीं, इस चालीस साल में ये गवर्नमेंट जो इतना डोमिनेटिंग रोल प्ले की है ये काफ़ी नेगेटिव रहा है हमारी इकोनॉमी के लिए। अब ये लोग क्या क्या रीज़न देते हैं वो देखेंगे। उससे पहले कुछ टर्म आपको समझाना चाहते हैं हम। यहाँ पे देखिए, ये मान लीजिए जीडीपी है कंट्री का टोटल इनकम, ठीक है, सौ रुपया। इसमें कौन सा इन सेक्टर जो है वो कितना कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर कितना कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन। ये तो आपको बता दिए थे, ये वर्ड याद रखिए, ये पूरा इकोनॉमिक्स बुक में ये टर्म बार बार यूज होगा। स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन तो बोलती है, इसके साथ साथ इसको हम लोग सेक्टोरल कंट्रीब्यूशन टू जीडीपी ये भी बोलते हैं। ये टर्म भी याद रखिए, ये दोनों एक ही चीज़ है, समझे कि नहीं। यहाँ पे देखिए 1950 में अगर कंट्री का इनकम सौ रुपया था तो उसमें से एग्रीकल्चर सेक्टर 59 रुपया कमा के दे रहा था, इंडस्ट्री सिर्फ तेरह रुपये कमा के दे रहा था और सर्विस अट्ठाईस रुपया कमा के दे रहा था। यही 1950 आते आते तक जो एग्रीकल्चर सेक्टर का कंट्रीब्यूशन है वो काफ़ी कम गया, ठीक है, लगभग आधा हो गया, जो कि काफ़ी अच्छा बात है। इंडस्ट्रियल सेक्टर का कंट्रीब्यूशन बढ़ गया, ये लगभग डबल हो गया है, ठीक है, ये भी काफ़ी अच्छा बात है। और सर्विस सेक्टर भी ग्रो की है, समझे कि नहीं। तो ये जो डेटा हम देख रहे हैं इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रक्चरल कॉम्पोजिशन या फिर सेक्टोरल कंट्रीब्यूशन टू जीडीपी, ठीक है। ये डेटा आप याद रखेंगे कि 1990 में कौन सा कौन सा सेक्टर कितना कितना कंट्रीब्यूट कर रहा था। ये अभी फिलहाल के लिए छोड़ दीजिए या फिर याद कर ही लीजिए ये तीनों, ठीक है। फिर आगे यहाँ पे, हाँ ये देखिए, यहाँ पे एक टर्म है ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर। ये क्या होता है, ये मान लीजिए कंट्री का हंड्रेड परसेंट, ये आपको चैप्टर वन में भी पढ़ाए थे हम, ये कंट्री का टोटल पॉपुलेशन है, मान लीजिए सौ लोग हैं कंट्री में, तो इस सौ लोग में से एग्रीकल्चर सेक्टर पे कितना डिपेंडेंट है, इंडस्ट्रियल सेक्टर पे कितना डिपेंडेंट है, सर्विस पे कितना डिपेंडेंट है, ये जो डिस्ट्रीब्यूशन आप देख रहे हैं इसी को क्या बोलते हैं, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर बोलते हैं। तो देखिए 1950 में 100 में से बहत्तर लोग ऐसे थे जो एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है, काफ़ी ज़्यादा। और 1990 तक भी अभी भी 100 में से छियासठ लोग एग्रीकल्चर सेक्टर पे डिपेंडेंट थे। तो ये डिपेंडेंसी कम नहीं हुआ था लोगों का अभी भी, ये नेगेटिव इफेक्ट माना जाता है। इंडस्ट्री में उन्नीस सौ पचास में दस लोग थे इंडस्ट्री पे डिपेंडेंट, चालीस साल में से बारह लोग हुए इंडस्ट्री पे डिपेंडेंट। इंक्रीज तो हुआ लेकिन बहुत कम इंक्रीज हुआ। कम इंक्रीज को हम लोग क्या बोलते हैं, नॉमिनल इंक्रीज, नाम मात्र सिर्फ इंक्रीज हुआ है, ठीक है। और सर्विस में भी काफ़ी नॉमिनल इंक्रीज देखने को मिला है। तो ये ये डेटा आपने भी याद रखे तो कम से कम ये टर्म याद रखें, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे थे कि कुछ इकोनॉमिस्ट जो थे वो इस परफॉर्मेंस से खुश नहीं हुए, वो काफ़ी क्रिटिकल थे। अब देखते हैं वो लोग क्या-क्या रीज़न देते हैं। इन इकोनॉमिस्ट का कहना था कि ये जो स्टेट इंटरप्राइजेज है ना, मतलब जो गवर्नमेंट इंडस्ट्रीज जो है ना, ये लोग उन गुड्स को भी प्रोड्यूस करने लग गई जो गुड्स को प्रोड्यूस करना ज़रूरी नहीं था। फॉर एग्जांपल टेलीकम्युनिकेशन सर्विस, जो टेलीफोन सर्विस था, ठीक है, उसको पब्लिक सेक्टर बहुत देर तक प्रोड्यूस करते रह गए। इसलिए 1990 तक भी अगर किसी को टेलीफोन कनेक्शन चाहिए होता था तो उसको काफ़ी लंबा वेट करना पड़ता था, क्योंकि जनरली हम मानते हैं कि गवर्नमेंट इंटरप्राइज है मतलब काफ़ी इनएफिशिएंट होगा, लेट लतीफ़ी से काम होगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट को क्या ज़रूरत था ये सब चीज़ों को भी प्रोड्यूस करना। ये सब चीज़ अगर गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर को सौंप देती तो अच्छा डेवलप हो सकता था। तो कुछ ऐसे गुड्स को गवर्नमेंट प्रोड्यूस करती रह गई जिसका ज़रूरत नहीं था। तो ये इनका पहला रीज़न है क्रिटिसाइज़ करने का, ठीक है। एक और यहाँ पे ये लोग एग्जांपल देते हैं मॉडर्न ब्रेड का। गवर्नमेंट क्या करती थी, ब्रेड भी बनाती थी और प्राइवेट सेक्टर को अलाउ नहीं था ब्रेड बनाना। तो ये लोग आर्ग्यू करते हैं कि as if the private sector could not manufacture bread, मान लो कि प्राइवेट सेक्टर ब्रेड बना ही नहीं सकता है, गवर्नमेंट को ब्रेड बनाने का क्या जरूरत था, गवर्नमेंट कुछ और अच्छा काम कर लेती, ठीक है। तो ये भी वो लोग आर्ग्यू करते हैं एग्जाम्पल देके। ये रहा द पॉइंट इज दैट चार डिकेड्स हो गया है, चालीस साल हो गया है प्लानिंग को इवॉल्व हुए, ठीक है, प्लानिंग स्टार्ट हो चुका है और गवर्नमेंट आज तक ये डिस्टिंक्शन नहीं कर पाई, इस चालीस साल में डिस्टिंक्शन नहीं कर पाई कि कौन सा चीज़ ऐसा है जो पब्लिक सेक्टर को अकेले करना चाहिए और कौन सा चीज़ ऐसा है जो प्राइवेट सेक्टर के हाथों में दे देना चाहिए। ये चीज़ गवर्नमेंट डिसाइड नहीं कर पाई। आलतू फालतू चीज़ भी गवर्नमेंट प्रोड्यूस कर रही है। यहाँ तक कि जो नेशनल डिफेंस है वो आज के डेट में भी काफ़ी हद तक गवर्नमेंट के कंट्रोल में है। जो होटल्स है मैनेज करना वो भी, वो तो प्राइवेट सेक्टर अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, लेकिन ये भी गवर्नमेंट मैनेज करती थी। तो वो यहाँ पे लिखा है।
ये रहा, गवर्नमेंट ऑल्सो रन्स होटल्स, ठीक है, जो कि ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे लिखा है कि ये स्कॉलर्स का ये मानना है कि द स्टेट यानी जो गवर्नमेंट है उनको इन सब एरियाज से बाहर निकलना चाहिए जो एरियाज में प्राइवेट सेक्टर अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। और गवर्नमेंट को कहाँ कंसंट्रेट करना चाहिए, ऐसे सर्विसेज को प्रोवाइड करने में कंसंट्रेट करना चाहिए जो कि प्राइवेट सेक्टर अच्छे से प्रोवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। ये उनका पहला आर्गूमेंट है। दूसरा, वो लोग ये बोलते हैं कि कई सारे ऐसे पब्लिक सेक्टर फर्म्स थे जो काफ़ी लॉस इनकर कर रहे थे, ठीक है, लेकिन इसके बावजूद भी उन पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री को क्लोज नहीं किया जा रहा था, क्योंकि एक गवर्नमेंट अंडरटेकिंग को क्लोज करना उतना ईजी नहीं होता है। भले ही ये जो इंडस्ट्री है वो काफ़ी लॉस दे रही है, कंट्री का रिसोर्स नुकसान हो रहा है, लेकिन गवर्नमेंट इसको बंद नहीं कर रही थी, ठीक है। अब इसका मतलब आप ये भी मत समझिएगा कि ये इंडस्ट्री अगर प्राइवेट के हाथ में आता तो लॉस नहीं होता। प्राइवेट वाला ज़रूरी नहीं है कि हमेशा प्रॉफिट ही देगा, ठीक है। कई सारे ऐसे प्राइवेट फर्म्स थे तीसरे कैटेगरी वाले जो क्या कर रहे थे, वो लोग बंद होने वाले थे, लेकिन गवर्नमेंट क्या की वहाँ पे उस उस इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट की, नेशनलाइज कर दी, सरकारी इंडस्ट्री बना दी, ठीक है, ताकि क्या हो पाए, जो वर्कर्स वहाँ पे काम कर रहे हैं उनका जॉब्स प्रोटेक्ट हो पाए, ठीक है। चलिए आगे देखिए। फिर ये जो क्रिटिक्स लोग हैं ना, जो लोग आ, मतलब निंदा कर रहे हैं इस चालीस साल का परफॉर्मेंस को, ये लोग एक और रीज़न देते हैं कि जो गवर्नमेंट ने लाइसेंसिंग सिस्टम लाया था ये उतना कारगर नहीं था, इसका काफ़ी हद तक मिसयूज़ किया जाने लगा था। जो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, ठीक है, ये लोग लाइसेंस ले, ले लेते थे लेकिन नया फर्म स्टार्ट नहीं करते थे, बस ये चाहते थे कि कोई नया कंपटीटर वो नया फर्म स्टार्ट ना कर दे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये एक बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट है, इसका ऑलरेडी यहाँ पे दो इंडस्ट्रीज चल रहा है। अब ये क्या करने लगा कि ये गवर्नमेंट से बोल के परमिशन ले लिया कि मुझे इस जगह में भी इंडस्ट्री इस्टेब्लिश करना है। ये यहाँ पे इंडस्ट्री इस्टेब्लिश नहीं कर रहा है, लेकिन चूंकि गवर्नमेंट ने इसको लाइसेंस दे दिया है, अब कोई अगर नया बंदा आएगा इसके पास लाइसेंस लेने के लिए कि मुझे लाइसेंस दो यहाँ पे इंडस्ट्री हम बनाएंगे, तो गवर्नमेंट इसको लाइसेंस नहीं देगी। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट इसको ऑलरेडी लाइसेंस दे चुकी है, है कि नहीं? तो ये लोग इस पॉलिसी का मिसयूज़ कर रहे हैं। ये लोग यहाँ पे इंडस्ट्री जब स्टार्ट नहीं कर रहा था तो लाइसेंस लेके क्यों बैठे, ठीक है। तो यहाँ पे नया कंपटीशन को वो लोग एंटर ही नहीं करने दे रहे थे, तो ये एक नेगेटिव था। फिर इसके अलावा ये जो लाइसेंस राज इतना इस्टेब्लिश हो गया था कि इंडस्ट्रियलिस्ट लोग का ज़्यादातर समय इस चीज़ में ज़्यादा था कि कैसे लाइसेंस लिया जाए, कैसे मिनिस्टर्स लोग का खुशामद किया जाए, ठीक है। रादर इनको ये सोचना था, इन इंडस्ट्रियलिस्ट लोग को क्या सोचना चाहिए कि कैसे अपना प्रोडक्ट को इम्प्रूव किया जाए, ये एक प्रोडक्टिव थिंकिंग है, है कि नहीं? लेकिन इंडस्ट्रीज लोग ये ना सोच के, प्रोडक्ट के बारे में ना सोच के लाइसेंस लेने में पूरा दिमाग लगाते थे, लाइसेंस ज़्यादा इंपॉर्टेंट था इनके लिए। तो ये भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा था लाइसेंस राज का, ठीक है।
और देखिए हमारा जो गवर्नमेंट थी वो डोमेस्टिक प्रोड्यूसर को फॉरेन कंपटीशन से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही थी, कोटा और टेरिफ लगा के, ठीक है। लेकिन इसका भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ गया। जो हमारे अपने जो प्रोड्यूसर थे ना, डोमेस्टिक इंडस्ट्रियलिस्ट, इंडिजिनस प्रोड्यूसर, वो लोग को ये बात समझ में आ गया कि ये जो मार्केट है ये काफ़ी कैप्टिव है, ये मार्केट हमारा ही रहेगा, गवर्नमेंट हमको हमेशा ज़िंदगी भर तक प्रोटेक्ट करती रहेगी, ठीक है। हम लोग जैसा भी प्रोडक्ट बनाए मार्केट में वही प्रोडक्ट जाएगा और पब्लिक को, पब्लिक के पास ऑप्शन नहीं है, यही प्रोडक्ट है तो यही उनको खरीदना पड़ेगा, ठीक है। तो उनके, तो इन प्रोड्यूसर के पास कोई इंसेंटिव नहीं था कि ये लोग अपना प्रोडक्ट का क्वालिटी को इम्प्रूव करें। ये लोग जैसा बना रहे थे वैसा ही मार्केट में बिक रहा था, तो ये लोग भी काफ़ी सुस्त पड़ गए थे, ठीक है। तो अगर इनको अगर फॉरेन कंपटीशन से अगर कम्पीट करना होता तो ये लोग काफ़ी इफिशियंट होते, अपने प्रोडक्ट को इम्प्रूव करते, प्राइस कम करते, क्वालिटी इंप्रूव करते, ठीक है। लेकिन ऐसा इनको मौका ही नहीं मिला, ये लोग अपना स्टैंडर्ड ही बढ़ा नहीं पाए। तो ये भी एक रीज़न देते हैं कि क्यों ये एक फेलियर था, ठीक है, चालीस साल। तो अब वापस वो इकोनॉमिस्ट आते हैं जो लोग काफ़ी खुश है इस चालीस साल के परफॉर्मेंस से। वो लोग बोलते हैं कि देखिए पब्लिक सेक्टर जो है ना, गवर्नमेंट जो है ना, उनका काम प्रॉफिट कमाने का नहीं है। यहाँ पे जो आप बोल रहे थे कि लॉस है फिर भी कंटिन्यू कर रही है, तो आपको एक बात समझना होगा कि पब्लिक सेक्टर का काम प्रॉफिट कमाना नहीं है, बल्कि वेलफेयर प्रमोट करना है। भले ही इंडस्ट्री लॉस में जाए, अगर वेलफेयर हो रहा है तो वो काम करेगा, ठीक है। फिर अगला रीज़न ये लोग ये भी देते हैं कि जो पब्लिक सेक्टर फर्म होते हैं उसको सिर्फ आ, उसको सिर्फ इस बात पे इवेलुएट करना चाहिए कि वो कितना वेलफेयर कर पाई है, इस बात पे नहीं कि वो कितना प्रॉफिट कमा के आई हुई है, ठीक है। और जहाँ तक बात रहा प्रोटेक्शन का, तो ये इकोनॉमिस्ट बोलते हैं कि हम लोग हम लोग को अपने इंडस्ट्रीज़ को तब तक प्रोटेक्ट करना चाहिए तब तक कि ये जो रिच नेशन है वो लोग अपने इंडस्ट्री को प्रमोट कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग भी कहाँ गलत है अगर हम लोग अपने इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट कर रहे हैं तो। तो यही सब कॉन्फ्लिक्ट को ले, इतना सारा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था उस समय, कोई खुश था कोई ना खुश था। तो इकोनॉमिक्स लोग क्या कर रहे थे कि कुछ ना कुछ चेंज आना चाहिए, ठीक है। अब मन भर गया ये पॉलिसी से, कुछ चेंज आना चाहिए। तो अब जो अगला साल था, हम लोग पढ़ चुके हैं उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचास से लेके उन्नीस सौ नब्बे तक। इसके बाद अगला साल क्या आएगा, 1991। इस साल में कुछ बहुत ज़्यादा चेंजेस आया, ठीक है। वो चेंज क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो हम लोग तीसरे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है, एलपीजी रिफॉर्म्स। तो फिलहाल के लिए ये चैप्टर इतने पे एंड हो जाता है, समझे कि नहीं? ये लास्ट टॉपिक आपको समझ में आया कि नहीं? ये वाला इतना सारा बुराई सुनने के बाद ये इकोनॉमिक्स लोग जो दूसरे इकोनॉमिक्स थे जिनका सोच ये था कि ये जो चालीस साल का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, ये लोग बोल रहे हैं कि काफ़ी अच्छा है, हम लोग का मेन गवर्नमेंट का मेन मोटिव है वेलफेयर प्रमोट करना, प्रॉफिट कमाना नहीं। दूसरा रीज़न ये देते हैं कि हम लोग अपने इंडस्ट्रीज को तब तक प्रोटेक्ट करेंगे फॉरेन कंपटीशन से जब तक कि ये रिच नेशन प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। रिच नेशन भी अपने इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करते हैं तो हम लोग भी प्रोटेक्ट करेंगे, हम लोग क्या कहाँ गलत है, ठीक है, ऐसा कुछ काउंटर करते हैं लोग।
चलिए, तो इसी के साथ ये चैप्टर एंड होता है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। इस चैप्टर का जो ये जो पीडीएफ है अंडरलाइन वाला, ये आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है वो जरूर प्रिपेयर कर लीजिएगा वेबसाइट से। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली गूगल में सर्च कर दीजिए Indian economy, चैप्टर का जो नाम है क्या है, Indian economy 1950 से लेके 1990 तक, ठीक है। Class 12 लिख दीजिएगा बाई CBSE Guidance, चैनल का नाम है, ठीक है। ये लिख के सर्च कर दीजिए, आपको रिजल्ट में पहला रिजल्ट मिलेगा, उसको क्लिक करके आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर प्रिपेयर कर लेंगे, ठीक है। चलिए, और इस चैप्टर का नोट्स भी आपको मिल जाएगा मेरे वेबसाइट पे, नोट्स भी आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए एंड करते हैं। वीडियो तो अच्छा लगा तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा, अगर कोई डाउट कन्फ्यूजन है तो वो भी आप पूछ सकते हैं, और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिए, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और भी चैनल पर वीडियोज़ है वो देखिए, आपको ज़रूर हेल्प मिलेगा। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.